Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं जून के आखिरी पाँच दिन यानी 26, 27, 28, 29 और 30 पाँच दिन के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कवर करूंगा। टोटल क्वेश्चंस का नंबर है एक सौ सैंतीस। ये वीडियो थोड़ा सा मैं जल्दी लेके आ रहा हूं क्योंकि कल आप में से बहुत सारे लोगों का एनआईसीएल का exam है। और एक बात याद रखिए, आज रात से नौ बजे डेली प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का एनालिसिस मैं खुद दिया करूंगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में। और हमारे जो पेन ड्राइव कोर्सेज हैं, इस वक्त सबसे ज़्यादा फास्ट सेलिंग कोर्स है UPSC 2018 के लिए। हम सात जुलाई से UPSC की Test Series भी स्टार्ट कर रहे हैं। इसके अलावा SSC CGL, IBPS PO, अगर आप कोई भी पेन ड्राइव कोर्स हमारा लेना चाहते हैं तो seven two nine one zero five nine four seven six पर कॉल करिए, या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं gaurav dot study I Q at Gmail dot com. तो चलिए शुरू करते हैं। इनमें से कौन सा वेब एप्लीकेशन है जो फ्री कानूनी सलाह प्रोवाइड करेगा कैदियों को, और ये एक तरह का लीगल सर्विसेज मैनेजमेंट सिस्टम भी इन्होंने शुरू करा है। एक तो जो कैदी हैं उन्हें मुफ्त कानूनी सलाह दी जाएगी, क्योंकि कैदियों के पास ज़्यादातर जो कैदी हैं वो काफ़ी पुअर बैकग्राउंड से आते हैं। ये सर्विस स्टार्ट करी है नालसा ने, यानी नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी ने। सो आंसर है B, national legal services authority. और एक और चीज़ याद रख सकते हैं आप, जो जो न्यायमूर्ति हैं दीपक मिश्रा, दीपक मिश्रा ये हैं नालसा के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, ये याद रखिए। और एक और चीज़ बता देता हूं जस्टिस दीपक मिश्रा के बारे में, भारत के अगले चीफ जस्टिस ये बनेंगे क्योंकि ये सबसे सीनियर हैं। तो अगस्त में जब हमारे अभी जो न्यायमूर्ति हैं जे एस कहर ये रिटायर होंगे, तो अगले भारत के चीफ जस्टिस बनेंगे justice Deepak Mishra. America C seventeen transport aircraft ये भारत को बेच रहा है तीन सौ छियासठ मिलियन डॉलर की लागत से, यानी आप इसको लगभग कह सकते हैं सत्रह सौ करोड़ रुपए, या लगभग आप इसको अगर आज के रेट से मल्टीप्लाई करें तो आप इसको लगभग दो हज़ार करोड़ बोल सकते हैं। तो ये जो एयरक्राफ्ट है सी सेवनटीन, अमेरिका की कौन सी कंपनी बनाती है इसे? इस कंपनी का नाम है बोइंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और बोइंग की जो सबसे बड़ी कॉम्पिटिटर है वर्ल्ड में वो है एयरबस, और एयरबस कंपनी है फ्रांस की। इसके अलावा और भी कंपनियां हैं, जैसे अमेरिका की ही कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, आपने एफ सिक्सटीन सुना होगा, तो ये सब लॉकहीड मार्टिन बनाती है। इसके अलावा एक और कंपनी है जो आप जान सकते हैं, वो है डसॉल्ट। इसे हम बोलते हैं डसॉल्ट एविएशन। ये वो कंपनी है डसॉल्ट जिससे हमने रफाल जेट खरीदे हैं हमारी वायुसेना के लिए, और ये कंपनी भी है फ्रांस की। तो ये कुछ नाम है लड़ाकू विमान बनाने वाली कंपनियों की। फीफा, फीफा ये फुटबॉल के मैचेस कराती है पूरे वर्ल्ड में, और फुटबॉल की वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है ये फीफा। इसका हेडक्वार्टर है जूरिक में, और जूरिक है स्विट्जरलैंड में। तो फीफा अपना जो वेन्यू है, अंडर सेवनटीन वर्ल्ड कप आप जानते हैं भारत में होगा, तो मुंबई से इन्होंने वेन्यू अपना शिफ्ट कर दिया है, और ये इन्होंने ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की रिक्वेस्ट पर किया है। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं प्रफुल्ल पटेल, जो नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी की पार्टी से आते हैं, जो शरद पवार की पार्टी है।
तो आपको यह बताना है कि मुंबई से इन्होंने वेन्यू कहाँ शिफ्ट किया है। ये इन्होंने शिफ्ट किया है नई दिल्ली। और इसमें एक चीज़ याद रखिए, फीफा जो है उसके प्रेसिडेंट हैं जियानी इन्फेंटिनो। इनका जन्म इटली में हुआ था, लेकिन अभी इनके पास इटली और स्विट्जरलैंड दोनों की दोहरी नागरिकता है। इनमें से किस उद्योगपति को, किस पूंजीपति को यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल द्वारा ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड देकर सम्मानित किया गया है? तो एक से ज़्यादा हैं, इसलिए आंसर एक से ज़्यादा हो सकते हैं। तो दो हैं, एक तो ये जो फोटो में है इनका नाम है आदि गोदरेज, मशहूर पूंजीपति उद्योगपति, ये गोदरेज ग्रुप के चेयरमैन हैं। और एक है डाओ केमिकल्स नाम की कंपनी है, डाओ केमिकल्स, उसके सीईओ हैं मिस्टर एंड्रयू लिवेरिस। सो आंसर है वन एंड टू, यानी ए। हमारा जो पेट्रोलियम मिनिस्ट्री है और हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं उड़ीसा के धर्मेंद्र प्रधान, जिनकी फोटो यहाँ पे देख सकते हैं आप, इन्होंने इंट्रोड्यूस करा है ओपन एक्रिएज लाइसेंसिंग पॉलिसी और द नेशनल डेटा रेपोजिटरी। आपको यह बताना है इस नई पॉलिसी के हिसाब से कितना ऐसा एरिया है जो एक्सप्लोरेशन के लिए, यानी जिसमें से आप तेल निकाल सकते हैं, उसके लिए खोला जाएगा। सेडिमेंट्री बेसिन का कितना एरिया ये टारगेट कर रहे हैं? तो टोटल एरिया है 2.8 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, यानी 28 लाख स्क्वायर किलोमीटर ये एरिया है। और ये है हमारे पेट्रोल मंत्री। इसके अलावा हमारे जो बिजली मंत्री हैं वो हैं पीयूष गोयल। तो ये दो मंत्री हैं जो आपको बिल्कुल पता होने चाहिए। इनमें से किस व्यक्ति को इंटरनेशनल इकोनॉमिक एसोसिएशन यानी आईईए का नया प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया है? ये है मशहूर इकोनॉमिस्ट और इनका नाम है कौशिक बासु। और इन्होंने कुछ किताबें भी लिखी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक का नाम बता देता हूं जो exam में आ सकती है, crossings at Banaras junction. Crossings at Banaras junction ये इनकी किताब है। एक और बात, जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे 2009 से 2012, तब ये मुख्य आर्थिक सलाहकार थे, यानी चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे। अभी भारत के जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं वो कौन है? अरविंद सुब्रमण्यम। तो ये कुछ नाम हैं जो आप याद रख सकते हैं। और ये जो आईईए है ये इसकी 18वीं बैठक हुई थी, 18वीं वर्ल्ड कांग्रेस, और ये हुई थी मैक्सिको के अंदर। मैक्सिको कहां पर है? नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के अंदर है और इसकी राजधानी है Mexico City. Asian Development Bank, Asian Development Bank Japan dominated bank है, इसका हेडक्वार्टर मनीला में है जो फिलीपींस की राजधानी है। तो एशियन डेवलपमेंट bank 1950 करोड़ रुपए भारत को लोन दे रहा है। कौन से राज्य की सरकार को दे रहा है? ये अपने राज्य में जो रोड हैं उन्हें सुधारने के लिए एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं, इसके लिए 1950 करोड़ का लोन एशियन डेवलपमेंट bank दे रहा है। ये राज्य है उत्तर प्रदेश, जहां के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और गवर्नर हैं राम नायक। मुख्यमंत्री को शपथ दिलवाता है गवर्नर, और गवर्नर जहां रहता है उसे बोलते हैं राजभवन, ये भी याद रखिए। और 1950 करोड़ रुपए। एक और बात, एशियन डेवलपमेंट bank जो है इसका जो प्रेसिडेंट है वो है ताकेहिको नकाओ, जो कि जापानी है, ताकेहिको नकाओ।
कृष्णा आर यूर्स, ये एक भारतीय मूल के अमरीकी राजदूत हैं। इन्हें राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका का नया राजदूत बनाया है कौन से देश के लिए? यह देश है दक्षिण अमेरिका का देश पेरू। पेरू की राजधानी है लीमा और भारतीय मूल के हैं, इसलिए क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने अभी अभी अपना पहला भाग modern bullet proof helmet Indian army को दिए? इंडियन जो आर्मी है वो बुलेट प्रूफ हेलमेट अब यूज करेगी। तो ये कौन सी कंपनी बना रही है, कौन सी कंपनी ने बना के अपना पहला जो जत्था है हेलमेट्स का वो दिया है? इस कंपनी का नाम है एम के यू लिमिटेड और ये कंपनी कानपुर की है। कानपुर है उत्तर प्रदेश में, कानपुर की कंपनी है ये और ये मिलिट्री इक्विपमेंट सप्लाई करती है यूनाइटेड नेशन को भी और नाटो को भी। इसे 180 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट मिला था भारतीय सेना की तरफ से लगभग साढ़े छह लाख हेलमेट बनाने का, 1.6 लाख। और इस कंपनी के मालिक हैं नीरज गुप्ता। इनमें से किस किस व्यक्ति को इंडिया इंटरनेशनल सेंटर का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया है? ये जम्मू कश्मीर के गवर्नर हैं। अब आप इनका नाम बता सकते हैं, एन एन वोहरा। और ये रिप्लेस किसे करेंगे? मशहूर वकील सोली सोराबजी को, सोली सोराबजी को। तो याद रखिए ये सब, एन एन वोहरा। और जम्मू कश्मीर में जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं महबूबा मुफ्ती, जो पीडीपी पार्टी की हैं, वैसे उनका बीजेपी के साथ गठबंधन है। यूनियन कैबिनेट ने अभी अभी अपना अप्रूवल दे दिया है, अपनी मंजूरी दे दी है कि वो इनमें से एक कंपनी में डिसइन्वेस्ट करेंगी, यानी जो पैसा इन्होंने लगाया है उसे वापस खींच लेंगी और यानी कि अपना स्टेक बेच देंगी। कौन सी कंपनी है ये? ये कंपनी है एयर इंडिया। एयर इंडिया ये बहुत महत्वपूर्ण कदम है क्योंकि एयर इंडिया के ऊपर बावन हजार करोड़ रुपए का कर्ज है, डेट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके लिए कमेटी भी बनाई है इन्होंने, उस कमेटी की अध्यक्षता करेंगे खुद हमारे वित्त मंत्री और सुरक्षा मंत्री अरुण जेटली। आ, तो ये भी याद रखना है। और एक और कंपनी है जिसमें से एक सरकार ने अपना स्टेक बेचा है, वो कंपनी है लार्सन एंड टूब्रो, ये भी याद रखिए। सैयद सलाउद्दीन जो मशहूर आतंकवादी है, उसे अमेरिका ने स्पेशली डेजिग्नेटेड ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया है। ये कौन से टेररिस्ट ग्रुप का सरगना है, लीडर है, कौन सा टेररिस्ट ग्रुप का ये जिसे कह सकते हैं हेड है? तो इसका नाम है हिजबुल मुजाहिदीन, हिजबुल मुजाहिदीन। और जो लश्कर तोयबा है इसका चीफ है हाफिज मोहम्मद सईद, ये भी याद रखिए। हाफिज सईद है लश्कर तोयबा का और सैयद सलाउद्दीन है हिजाब हिजबुल मुजाहिदीन का। और एक और चीज़, ये क्यों हुआ? क्योंकि अमेरिका से अभी-अभी मोदी मिले। मोदी एक्चुअली तीन देशों की यात्रा पर गए थे प्रधानमंत्री, एक तो पुर्तगाल की, फिर गए अमेरिका, फिर गए नेदरलैंड। तो वहां पे ये डोनाल्ड ट्रंप से मिले और जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं इनका नाम है रेक्स टिलरसन। याद रखिए डोनाल्ड ट्रंप कैबिनेट में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से हैं रेक्स टिलरसन। और वहां के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं वो हैं जेम्स माटिस।
तो डोनाल्ड ट्रंप कैबिनेट में तीन लोग बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक तो है James Mattis defence secretary, Rex Tillerson secretary of state, और एक व्यक्ति हैं जिन्हें बोलते हैं जनरल मैकमास्टर। अब आपके लिए आज का पहला सवाल, जो जनरल मैकमास्टर हैं ये कौन से कौन से पद पर हैं डोनाल्ड ट्रंप कैबिनेट में, लिख के बताइए। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, रिपब्लिकन पार्टी के हैं। इनकी बेटी जो इंडिया आएगी अभी, इवांका ट्रंप, और मोदी ने इनवाइट किया इवांका ट्रंप को, और इनकी पत्नी है मेलानिया ट्रंप जिन्हें फर्स्ट लेडी कहा जाता है। छठा, international federation of sport climbing IFSC world cup Bharat में हो रहा है। भारत में कहां पे हो रहा है? इसमें 150 लोग हैं जो हिस्सा ले रहे हैं। ये हो रहा है वाशी यानी नावी मुंबई, सो आंसर है मुंबई। और इसको होस्ट कर रहा है सिडको। सिडको बोलते हैं सिटी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन को, city industrial development corporation of Maharashtra, और ये हो रहा है वाशी के अंदर। और इसमें आईएफएससी के प्रेसिडेंट पूछ सकते हैं, हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इनका नाम है मार्को मारिया स्कोलारिस। नाम याद रख सकें तो रख लीजिए, मार्को मारिया स्कोलारिस। इनमें से मेंस डबल टाइटल किसने जीता? एजियन इकले चैलेंजर ट्रॉफी, ये हुई थी यूके के अंदर। तो यूके की प्राइम मिनिस्टर कौन है? थेरेसा मे। इन्हें अभी हाल में हुए चुनाव में बहुत झटका लगा क्योंकि जो लेबर पार्टी है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर गई। तो इसका आंसर है लिएंडर पेस और आदिल शमसदीन। लिएंडर पेस कम से कम 25 से ज़्यादा साल से टेनिस खेल रहे हैं प्रोफेशनल, और लिएंडर पेस 1996 में जो अटलांटा ओलंपिक्स हुए थे अमेरिका में, उसमें भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल लाए थे, ये भी याद रखिए। सरकार ने जो आखिरी डेट है, कहने का मतलब जो पीआईओ कार्ड होल्डर है यानी पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, अगर वो अपना स्टेटस कन्वर्ट करना चाहते हैं ओसीआई में यानी ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया में, तो उसके लिए जो डेडलाइन थी वो कितने महीने से एक्सटेंड कर दी है लास्ट डेट, ये इन्होंने एक्सटेंड की है छः महीने से। छः महीने का समय और दिया है, अब 31 दिसंबर तक कर दी है। और याद रखिए जो पीआईओ कार्ड होता है पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, ये 2002 में इशू हुआ था, सबसे पहली बार इंप्लीमेंट हुआ था। और जो ओसीआई कार्ड है ये 2005 में इशू हुआ था। तो 2002 में आ, हमारे प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, और 2005 में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह। इनमें से कौन सी बॉलीवुड की अभिनेत्री हैं जिन्होंने एक सर्विस स्टार्ट करी है, एक सेवा स्टार्ट करी है जिसका नाम है कवच सेफ्टी। कवच सेफ्टी ये महिलाओं की सुरक्षा के लिए इन्होंने किया है। इनका नाम है प्रीति जिंटा, मशहूर एक्ट्रेस प्रीति जिंटा। इन्होंने एक ऑस्ट्रेलिया की महिला हैं, ऑस्ट्रेलिया के एक व्यक्ति हैं एंथोनी मूर हाउस, उनके साथ मिलकर स्टार्ट किया है, एंथोनी मूर हाउस। इनमें से इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, जो भारत और चीन की जो जो बीच में बॉर्डर है उसकी, उसको गार्ड करती है 3000 किलोमीटर से ज़्यादा, जो हमारा पूरा माउंटेनस टेरेन है उसे गार्ड करती है। तो इंडो तिब्बतन बॉर्डर Police का चार्ज किसने लिया है, इसके हेड कौन होंगे? तो इनका नाम है आर के पचनंदा। और इसके अलावा ये NDRF national disaster relief force के डायरेक्टर जनरल का पद भी संभालेंगे। और एक और चीज़ याद रख सकते हैं, इंडो तिब्बतन जो फोर्स है नब्बे हज़ार जवान हैं इसके अंदर, नब्बे हज़ार जवान हैं। और हमारे जो होम सेक्रेटरी थे राजीव महर्षि, अब चेंज हो गए हैं, याद रखिए, ये आज का दूसरा सवाल है। राजीव महर्षि हमारे होम सेक्रेटरी थे और ये अब नए कौन बने हैं हमारे होम सेक्रेटरी, ये भी कमेंट लिख के बताइए। इनमें से किसे Indian film festival of Melbourne, Melbourne एक जगह है जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक शहर है, ये मेलबॉर्न के अंदर हुआ था इंडियन फिल्म फेस्टिवल, इसका लिए एम्बेसडर कौन से भारतीय एक्टर को बनाया था? और इसमें 60 से ज़्यादा फिल्में दिखाई गई। इन एक्ट्रेस का नाम है विद्या बालन। यूनियन कैबिनेट ने अभी अभी अप्रूव किया कि एक वाटर कंजर्वेशन कैंपेन यानी पानी को बचाने के लिए एक स्कीम स्टार्ट करी जाएगी भारत के अंदर। कौन सा देश हमारी इसमें मदद करेगा, हमारे, हम आपसी सहयोग करेंगे पानी को बचाने के लिए। एमओयू इसलिए हमने साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, ये हमने साइन किया है इसराइल के साथ। नरेंद्र मोदी जी अभी इसराइल की यात्रा पे जाएंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी इसराइल की यात्रा। इनफैक्ट इसराइल के जो प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने मोदी को अपना बेस्ट फ्रेंड कहा। अभी उन्होंने एक ट्वीट किया था, उसके अंदर लिखा मोदी माई बेस्ट फ्रेंड। तो और वैसे भी भारत और इसराइल के रिश्ते बहुत अच्छे हैं। इसराइल जो है भारत के जो तीन सबसे क्लोज फ्रेंड हैं उनमें से एक है, जापान, रशिया और इसराइल। तो ये सब याद रख सकते हैं। इसराइल की राजधानी है जेरूसलम। इसराइल में जो मुद्रा चलती है वो है शकल, और इसराइल के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं रूवेन रिवलिन। एक बात याद रखिए, इसराइल में जो राष्ट्रपति है इसकी कोई पावर नहीं होती भारत की तरह, सिर्फ एक वो सेरेमोनियल पोजीशन होती है। तो आंसर है इसराइल। तो इससे ज़्यादा इसराइल के बारे में कोई जानकारी रखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, वाटर कंजर्वेशन में एक बात याद रख सकते हैं, हमारी जो पानी के लिए जो मंत्री हैं यानी water conservation, river development, water resource management, Ganga cleaning, वो है उमा भारती। और गंगा सफाई के लिए जो प्लान, जो हमारा कैंपेन है उसका नाम है नमामि गंगे, जिसे national mission for clean Ganga carry out करता है। इनमें से कौन सी मोबाइल ऐप है जो हमारा जो हेल्थ मिनिस्ट्री है, हमारे हेल्थ मिनिस्टर कौन है? जेपी नड्डा। और यूएनडीपी यानी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इस मोबाइल ऐप ने एक अवार्ड जीता है। इसका नाम है GSMA Asia mobile award 2017, क्योंकि यूएन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं, जिन्हें हम शॉर्ट में बोलते हैं एसडीजी, एशिया के अंदर उसमें इसने काफ़ी कंट्रीब्यूट किया है। और ये ऐप हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री ने लॉन्च की है और इसको मिला है ये अवार्ड। इसका नाम है E win, E V I N. और ये बेसिकली एक online real time vaccine logistics management system है, तो ये आप याद रख सकते हैं। और मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस 2017 में जो हुआ था शंघाई के अंदर, उसके अंदर मनी कंट्रोल ने एक कैटेगरी बिजनेस ऐप, उसके अंदर मनी कंट्रोल ने ये प्राइज जीता था। और जैसा मैंने बताया हेल्थ मिनिस्टर हैं जेपी नड्डा। तो बस ऐप का नाम याद रखिए ई वी आई एन.
Nobel peace prize winning rights activist, देखिए चाइना का आज तक के इतिहास में एक ही व्यक्ति है जिसने नोबेल शांति पुरस्कार जीता है और उसको चाइना ने अभी छोड़ दिया है। इसलिए छोड़ दिया है क्योंकि ये बिल्कुल मरने वाला है, इसको जेल में रखा हुआ था और जेल में इसलिए रखा हुआ था क्योंकि चाइना में जो मानवाधिकारों का हनन हो रहा है उसके खिलाफ इन्होंने आवाज़ उठाई। लेकिन अब ये लिवर कैंसर इनको हो गया है और ये बिल्कुल मरने के कगार पे हैं, एक तरह से शैया पर लेटे हुए हैं जिसे कहते हैं। तो इनको अब छोड़ दिया है। इनका नाम है लियू जियाओबो। तो इनसे नाम पूछा है और 11 साल से ये जेल में पड़े हैं। तो इनको 11 साल की जेल सुनाई गई थी कैद, 2009 से ये जेल में है, तो लगभग 8 साल तो इनको वैसे ही हो गए थे। और इनको जेल में इसलिए डाला था क्योंकि ये चाइना के खिलाफ बोल रहे थे। तो चाइना में आप जानते हैं कि एक डिक्टेटोरियल कम्युनिस्ट सरकार है वहाँ पे और ह्यूमन राइट्स का कोई कंसेप्ट नहीं है। इनमें से कौन से भारत के बॉक्सर हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है 60 किलोग्राम कैटेगरी में? ये उलन बतार कप था। उलन बतार जो है मंगोलिया की राजधानी है, तो अब आप समझ सकते हैं उलन बतार कप कहां पर हुआ होगा। और इनका नाम है अंकुश दहिया। अंकुश दहिया। देवेंद्रो सिंह ने भी अच्छा परफॉर्म किया, पर इन्होंने जीता सिल्वर मेडल और 52 किलोग्राम कैटेगरी में इन्होंने जीता। एक और भारत के हैं श्याम कुमार, इन्होंने 49 केजी में, मोहम्मद हुसामुद्दीन 56 केजी में और प्रियंका चौधरी 60 किलोग्राम में, इन सबने जीता ब्रॉन्ज मेडल। तो जनरली exam में सिर्फ गोल्ड मेडल इसके नाम पूछते हैं, तो आप याद रख सकते हैं अंकुश दहिया या फिर देवेंद्र सिंह भी याद रख सकते हैं, इन्होंने जीता सिल्वर मेडल। और मंगोलिया की राजधानी है ये उलन बतौर, और मंगोलिया में जो मुद्रा चलती है उसको बोलते हैं टोगरोग। मंगोलिया में एक बहुत मशहूर मरुस्थल भी है, ठंडा मरुस्थल है, उसको बोलते हैं गोबी, गोबी मरुस्थल। इनमें से कौन सा देश है जो पहला देश बना जिसने एक लाख डॉलर यूएन ट्रस्ट फंड को दिए हैं international cooperation in tax matters के लिए, और ये देश है इंडिया। तो जो इंटरनेशनल कॉपरेशन के लिए यूएन ट्रस्ट फंड में सबसे ज्यादा पैसा भारत ने दिया है। इतना ही नहीं, जो यूएन पीस कीपिंग फोर्स है उसमें भी भारत के सबसे ज्यादा सैनिक हैं। तो भारत काफी कंट्रीब्यूट करता है यूएन में। यूएन मतलब यूनाइटेड नेशन, जो बना था 1945 24 अक्टूबर को। और यूनाइटेड नेशंस के 5 परमानेंट मेंबर हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के। यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क के अंदर, और न्यूयॉर्क के अंदर ही है यूनिसेफ का हेडक्वार्टर। यूएन के इस वक्त जो हेड है, सेक्रेटरी जनरल बोलते हैं उन्हें, वो हैं एंटोनियो गुटेरेस, जो पुर्तगाल के हैं। और पुर्तगाल अभी मोदी गए थे, तो पुर्तगाल के अभी जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं एंटोनियो कोस्टा। तो एंटोनियो गुटेरेस और एंटोनियो कोस्टा में कंफ्यूज नहीं होना है। एंटोनियो कोस्टा हैं पुर्तगाल के प्रधानमंत्री और एंटोनियो गुटेरेस हैं यूएन के सेक्रेटरी जनरल। माइकल नक्विस्ट, ये अभी अभी इनका निधन हो गया। ये कहाँ के थे? और ये एक्टर थे, वैसे मशहूर एक्टर थे। और आपको बताना है कि ये कौन से देश के थे। ये थे स्वीडन के। स्कैंडिनेवियन कंट्री है, आप जानते हैं, स्टॉकहोम इसकी राजधानी है, काफ़ी अमीर देश है। स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम।
यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने अभी अभी अपना अप्रूवल दिया, एक रेजोल्यूशन पास करा है। इस रेजोल्यूशन के हिसाब से जो जॉइंट यूनाइटेड नेशन और अफ्रीकन यूनियन के पीस कीपिंग फोर्सेज हैं वो कम किए जाएंगे। कहां पर कम किए जाएंगे? ये कम किए जाएंगे डारफूर के अंदर। तो ये जगह है डारफूर। संयुक्त राष्ट्र संघ ने यह कहा कि जो पीस कीपर्स हैं उन्हें 44% तक कम किया जाएगा, क्योंकि खर्चा बहुत होता है सेनाओं के अंदर, 6000 करोड़ का साल का खर्चा है, 1 बिलियन एनुअली, इसलिए कम किया जाएगा। और सूडान के बारे में हमने एक वीडियो बनाया, वो भी आप देख सकते हैं। सूडान की राजधानी है खार्तुम। इसमें एक चीज़ मैं बताना आपको भूल गया, वो ये, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जॉन पियर लक्रोआ, इसको वैसे लिखते हैं जीन पियर लैक्रोइस, लेकिन प्रोनाउंस करते हैं जॉन पियर लक्रोआ, ये हैं इस वक्त हेड यूएन पीस कीपिंग के। दुनिया का पहला एटीएम मशीन उसने अपने 50 साल पूरे कर लिए। दुनिया का पहला एटीएम कौन से bank ने लगाया था? ये bank लंदन का bank है, वैसे यूके का कह सकते हैं आप पूरा, इंग्लैंड की राजधानी लंदन है। नॉर्थ लंदन में इन्होंने अपनी पहली ब्रांच खोली थी, एनफील्ड ब्रांच। तो ये bank है बार्कलेज bank, एनफील्ड। ये जो जगह है एनफील्ड काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक फुटबॉल क्लब है लिवरपूल, उसका यहाँ पे होम ग्राउंड भी है एनफील्ड में। और पहला व्यक्ति जिसने एटीएम यूज़ किया था उसका नाम था रेग वार्नी, रेग वार्नी। और इस एटीएम को लगाने के पीछे सबसे महत्वपूर्ण भूमिका थी जॉन शेपर्ड बैरॉन की, जॉन शेपर्ड बैरॉन। इनमें से कौन से देश की जल सेना है जिसने अभी अपना सबसे ज्यादा डिस्ट्रॉय कर देने वाला शिप लॉन्च करा है, बिगेस्ट डिस्ट्रॉयर शिप, इसका वजन है 10,000 टन। ये किया है अभी अभी चाइना ने, और इन्होंने ये शंघाई के अंदर लॉन्च किया है। शंघाई में क्या है? शंघाई में जो ब्रिक्स bank है, न्यू डेवलपमेंट bank, उसका हेडक्वार्टर है। नासा जो अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, जैसे हमारे पास इसरो है, अमेरिका के पास नासा है। नासा का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में, जो अमेरिका की राजधानी है। वॉशिंगटन डीसी का नाम वॉशिंगटन डीसी इसलिए रखा था क्योंकि अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जॉर्ज वॉशिंगटन। तो नासा ने अभी अभी अपना एक sounding rocket Wallops flight facility Virginia से छोड़ा है। ये ऊपर जाकर नकली रंगीले बादल बनाएगा, ये जो रॉकेट है। तो ये बताइए इसका नाम क्या है? इसका नाम इन्होंने रखा है terrier male mute, terrier male mute. ये ऊपर जाके रंगीले बादल बनाएगा और इस और ये वहां पे स्टडी करेगा बेसिकली। ये जो वेपर ट्रेसर्स वगैरह हैं उन्हें स्टडी करेगा, रिलीज करेगा और आयोनोस्फेयर को स्टडी करेगा। इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे, देखिए एस्टर मतलब होता है स्टार, और जो स्टार जैसा हो उसे बोलते हैं एस्टेरॉयड। तो इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे हम हर साल 30 जून को मनाते हैं। क्या हुआ था इस दिन जो हम 30 जून को मनाते हैं? कौन सी मशहूर घटना इस दिन हुई थी? इसको बोलते हैं टंगुस्का इवेंट। टंगुस्का इवेंट, ये टंगुस्का इंपैक्ट इसे कहा जाता है। साइबेरिया रशिया के ऊपर ये हुआ था 30 जून 1908 को।
इनमें से कौन सा देश है जिसे अमेरिका ने डिक्लेयर किया है कि ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग में वर्स्ट ऑफेंडर है, world's worst offenders on human trafficking. इन्होंने एक रिपोर्ट दी है अमेरिका ने जिसका नाम है ट्रैफिकिंग इन पर्सन। देखिए, ट्रैफिकिंग का मतलब होता है जब आप किसी पर्सन को उसकी इच्छा के विरुद्ध बंदी बना लेते हैं, उससे कोई ऐसा काम करवाते हैं जो वो नहीं करना चाहता, इसे ट्रैफिकिंग बोलते हैं। ये प्रोस्टिट्यूशन हो सकता है, ये भीख मांगना हो सकता है, बैगिंग हो सकता है, तो किस कोई भी तरह के काम हो सकते हैं, उसको बोलते हैं ट्रैफिकिंग। और ये देश है चाइना, चाइना। और ये जो रिपोर्ट है ये प्रेजेंट करी secretary of state Rex Tillerson ने, और ये यूएस कांग्रेस को उन्होंने सबमिट करी। तो इसमें आप याद रखिए तीन कंट्री हैं जो चाइना, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, इनके नाम इसमें दिए गए हैं। इसको बोला गया है टीयर थ्री, टीयर थ्री। तो इसमें बीस कंट्री हैं, उसमें से तीन कंट्री इन्होंने ऐड किए हैं। तो टोटल अगर ऑप्शन में चाइना हो तो चाइना भी है, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और democratic republic of Congo. Bharat की क्या रैंक है मेडल टैली में? भारत ने पार्टिसिपेट किया था आईएसएसएफ जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में, जो हुआ था सुहल जर्मनी में। तो राइफल पिस्टल के लिए ये हुआ था। तो इसमें भारत की क्या रैंक है मेडल पदक तालिका में? भारत की रैंकिंग है सेकंड, भारत ने फिनिश करा सेकंड। और भारत ने तीन गोल्ड, दो सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज जीते हैं। तो जो तीन गोल्ड जीते हैं इनके नाम याद रख लीजिए। इन्होंने, इनके नाम है अनीश भानवाला, यशस्विनी सिंह देसवाल। बस दो याद रख लीजिए क्योंकि जो तीसरा गोल्ड है वो टीम ने मिलकर जीता था। तो ये दो नाम याद रख लीजिए, अनीश भानवाला और यशस्विनी सिंह देसवाल। हम इंटरनेशनल डे मनाते हैं ड्रग्स के खिलाफ, जिसे बोलते हैं international day against drug abuse and illicit trafficking. 26 June को हर साल मनाते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो कैंपेन चलाया इसके लिए, उसका नाम क्या रखा है? उसका नाम है, उसका थीम है लिसन फर्स्ट, पहले सुनो, पहले सुनो, लिसन फर्स्ट। और ये जो रेजोल्यूशन है ये 1987 में अडॉप्ट की गई थी। जो साइंटिस्ट हैं एक्सट्रीम लाइट लेबोरेटरी के, उन्हों वो कौन सी यूनिवर्सिटी के हैं? एक्सट्रीम लाइट लेबोरेटरी, इन्होंने धरती का सबसे ज़्यादा चमकीला लाइट बनाया है। ये है वो दुनिया का सबसे चमकीला लाइट। ये कौन सी यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने बनाया है? इस यूनिवर्सिटी का नाम है university of Nebraska Lincoln, university of, और ये ऐसा कहते हैं कि जो सूरज की सतह पे जो रोशनी होती है उसके एक बिलियन गुना यानी 100 करोड़ गुना ज़्यादा चमकीला है। तो इतनी रोशनी है इसमें। ये बनाया है यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का लिंकन के एक्सट्रीम लाइट लेबोरेटरी के साइंटिस्ट ने। यूरोपियन कमीशन ने अभी अभी इनमें से कौन सी कंपनी के ऊपर 2.7 बिलियन डॉलर यानी कि 20,000 करोड़ रुपए का जुर्माना डाला है? ये सबसे बड़ा जुर्माना है और ये रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रही थी, इसके लिए ये किया गया है। ये कंपनी है गूगल। गूगल कंपनी दो लोगों ने मिलकर शुरू करी थी। गूगल के जो फाउंडर हैं वो हैं सर्जे ब्रिन, और दूसरे हैं लैरी पेज। तो माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है गूगल का, कैलिफोर्निया। इनमें से कौन से एकमात्र भारतीय आ, मेल बैडमिंटन प्लेयर हैं, शटलर हैं, जो वर्ल्ड के टॉप टेन में आ गए हैं? और वर्ल्ड के टॉप टेन में तो आना ही है क्योंकि इन्होंने अभी अभी Olympic gold medalist Chen Long को हराया है। तो इनका नाम है किदम्बी श्रीकांत और ये आठवें नंबर पे पहुंच गए हैं, यानी दुनिया के आठवें सबसे ज़्यादा ये ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं। और इंप्रेस होके आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जो चंद्रबाबू नायडू हैं, उन्होंने पचास लाख रुपए का कैश इन्हें दिया है। इसके अलावा भारत के और भी अच्छे बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, जैसे पी बी साई प्रणीत हैं, दुनिया में पंद्रहवें नंबर पे आते हैं, अजय जयराम दुनिया में सोलहवें नंबर पे आते हैं और प्रणय कुमार दुनिया में तेईसवें नंबर पे आते हैं। सबके नाम याद रखिए। महिलाओं की बात करूं तो पीवी सिंधु, पीवी सिंधु जो है ये पांचवें नंबर पे हैं दुनिया में महिलाओं में, और सैना नेहवाल हैं पंद्रहवें नंबर पे। जो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं चंद्रबाबू नायडू, उन्होंने एक Andhra Pradesh micro small and medium enterprises, यानी जो लघु मीडियम लेवल के उद्योग हैं उनकी डेवलपमेंट के लिए, उनके विकास के लिए एमएसएमई डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लॉन्च करा है। इसमें कितना फंड है जो एंटरप्रेन्योर्स की मदद के लिए रखा गया है? टोटल फंड है सौ करोड़ रुपए और यह किया गया है विजयवाड़ा में, विजयवाड़ा के अंदर। इनमें से कौन सा देश है जिसने एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है? यह इस देश के अंदर एनर्जी को बचाने के लिए एनर्जी एफिशिएंसी प्रोग्राम्स लागू करेगा। यह देश है सऊदी अरेबिया, सऊदी अरब। सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और करेंसी है रियाल। इनमें से कौन व्यक्ति हैं जो पहले इंडियन बने जिन्होंने solo cycle race across America, जिसे बोलते हैं आर ए ए एम, यानी ये जो एक रेस होती है बहुत लंबी, ये इन्होंने पूरी करी। ये कोई छोटी रेस नहीं है, इसमें फोर नाइन जीरो जीरो, चार हज़ार नौ सौ किलोमीटर बाईसाइकिल चलानी पड़ती है। तो इन्होंने लगभग पाँच हज़ार किलोमीटर बाईसाइकिल चला ली ग्यारह दिनों में और अट्ठारह घंटे में। तो इनका नाम है Srinivas Gokulnath, Srinivas Gokulnath. What a shot independent international film festival, यानी डब्ल्यू आई आई एफ एफ, ये अभी अभी हुआ। कहां पे ये हुआ? इसमें चालीस फिल्में दिखाई गई लगभग चौंतीस देशों की। ये हुआ नई दिल्ली के अंदर। इनमें से कौन सी पोजीशन में भारत ने फिनिश करा हॉकी वर्ल्ड लीग सेमीफाइनल जो लंदन में हुए थे? इंडिया ने कौन सी पोजीशन में फिनिश किया? इंडिया ने टोटल फिनिश करा दस टीमों में से सिक्स्थ नंबर पे, छठे नंबर पे। और अगर मैं पूछूं भारतीय हॉकी टीम के कोच कौन है, तो इनका नाम है रोलैंड ओल्टमांस। बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं रोलैंड ओल्टमांस। और एक बात याद रखिए, हॉकी भारत का नेशनल स्पोर्ट नहीं है, यह भी याद रखिए। कुछ लोगों को गलतफहमी है भारत का नेशनल स्पोर्ट हॉकी है, भारत का कोई नेशनल स्पोर्ट नहीं है, याद रखिए। दूसरी बात, जो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है, जिसे हम बोलते हैं F I H, international hockey federation, उसके प्रेसिडेंट इस वक्त एक भारतीय हैं जिनका नाम है नरेंद्र बत्रा। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। और ये जीता किसने, ये भी बन सकता है। तो हॉकी वर्ल्ड लीग सेमीफाइनल जीते नेदरलैंड ने। नेदरलैंड, जर्मनी, ये सब बहुत ताकतवर हैं हॉकी के अंदर।
जो हमारा माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस का मंत्रालय है, उसने लॉन्च करा है डिजिटल एमएसएमई स्कीम और इसने एमओयू साइन करे हैं इनमें से सब कंपनियों के साथ, सिवाय किसके? तो सैप इंडिया के साथ करा है, इंटेल के साथ करा है और एचएमटी के साथ करा है, टीसीएस के साथ नहीं करा है। टीसीएस मतलब टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, भारत की सबसे बड़ी सूचना प्रौद्योगिकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है। और हमारे मिनिस्टर कौन है इसके लिए? माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, पहले लखनऊ से चुनाव लड़ते थे, कलराज मिश्रा। कलराज मिश्र हैं मिनिस्टर फॉर एमएसएमईज, ये भी याद रखिए। इनमें से कौन से खिलाड़ी हैं जिन्हें भारत गौरव का सम्मान दिया ईस्ट बंगाल फुटबॉल क्लब ने? भारत गौरव, ये इस क्लब का सबसे हाईएस्ट ऑनर है। ये खिलाड़ी हैं हॉकी के हमारे पूर्व कैप्टन धनराज पिल्ले, धनराज पिल्ले। और इसके अलावा दो खिलाड़ी हैं जिन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिले। एक खिलाड़ी हैं, एक कोच हैं। खिलाड़ी का नाम है सैयद नईमुद्दीन, लेजेंडरी प्लेयर सैयद नईमुद्दीन। और कोच हैं एक सुभाष भौमिक। अगर आपको याद हो, सुभाष भौमिक पहले ईस्ट बंगाल के कोच थे और मतलब फुटबॉल से एसोसिएटेड रहे हैं। अब आपके आप ये बताइए कि जो सैयद नईमुद्दीन है, ये भारत के लिए कौन सा खेल खेलते थे? ये कमेंट्स में लिख के बताइए। ये है आपके लिए तीसरा सवाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उन्होंने अभी अभी एक कोमेमोरेटिव स्टैम्प यानी एक डाक टिकट लॉन्च करी है पाँच रुपए की, और इसके अलावा सिक्के लॉन्च करे हैं डेढ़ सौ रुपये के और दस रुपए के सिक्के लॉन्च करे हैं, क्योंकि 150 साल पूरे हो गए हैं एक महान व्यक्ति के जन्म के। कौन है ये महान व्यक्ति? ये महात्मा गांधी जी के स्पिरिचुअल गुरु थे, तो इनका नाम है श्रीमद राजचंद्र। श्रीमद राजचंद्र महात्मा गांधी जी के स्पिरिचुअल मेंटर थे ये, और ये एक जैन पोएट और थिंकर भी हैं श्रीमद राजचंद्र। इनके 150 साल पूरे होने के बर्थ एनिवर्सरी थी, तो उस उपलक्ष्य में ये सारी चीज़ें लॉन्च करी। पाँच रुपए की डाक टिकट, डेढ़ सौ रुपये का सिक्का और दस रुपये का भी सिक्का। Cabinet committee on economic affair यानी सीसीईए ने अभी अभी अप्रूव करा है 145 किलोमीटर का एक रोड बनेगा, सिक्स लेन रोड बनेगा, चकेरी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश के अंदर। तो आप ये बताइए ये कौन से रोड का, कौन से हाईवे का हिस्सा है? इसको बोलते हैं नेशनल हाईवे टू। और ये काफ़ी आसान क्वेश्चन समझता हूँ, अगर आप नेशनल हाईवेज वगैरह देखते हैं, नेशनल हाईवे टू कहाँ से कहाँ तक जाता है? आप यहाँ दिल्ली से निकल जाइए, फिर आप आगरा वगैरह सब क्रॉस करेंगे, फिर यूपी में घुस जाएंगे, फिर ये पूरा कोलकाता तक जाता है। तो ये पूरा नेशनल हाईवे टू है और काफ़ी बड़ा ये हाईवे है। नेशनल हाईवे सेवन जो है ये अभी सबसे लंबा हाईवे है हमारा, national highway seven. ISRO, Indian Space Research Organisation. तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है ये आ, इसने लॉन्च करा अपना सैटेलाइट जी सैट सेवनटीन। ये कौन से स्पेस सेंटर से लॉन्च करा है? इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में। इसरो के जो आ, हेड हैं वो हैं ए एस किरण कुमार। तो ये इन्होंने लॉन्च करा है गियाना स्पेस सेंटर कोरू से।
इसके अलावा इन्होंने कार्टोसैट भी लॉन्च करा था अभी। कार्टोसैट के साथ 30 सैटेलाइट भी लॉन्च करे थे। कार्टोसैट क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन या रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है, कार्टोसैट 2। तो ये सब चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इनमें से कौन सी, आ, इनमें से कौन सी कम्युनिकेशन और आईटी कंपनी है जो भारत में 10 मिलियन डॉलर अभी इन्वेस्ट करेगी? इस कंपनी का नाम है इनफोकस। इनफोकस। और भारत जो है दुनिया में सबसे बड़ी, दूसरे नंबर पे सबसे बड़ी मोबाइल फोन मार्केट है इस समय। इनमें से कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसने 2 सक्सेसफुल लैंडिंग्स किए 48 आवर्स के अंदर? ये किए स्पेस एक्स ने। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्पेस एक्स कंपनी के मालिक हैं एलोन मस्क। और स्पेस एक्स का जो रॉकेट है मशहूर, उसका नाम है फैल्कन रॉकेट। फैल्कन 9 बोलते हैं इसे, फैल्कन 9 रॉकेट। एलोन मस्क है इस कंपनी के सीईओ। इनमें से कौन सा देश है जो हेल्थ सेक्टर में टॉप सप्लायर था यूएन के लिए, जो हेल्थ सेक्टर है उसमें 2016 के अंदर? ये देश है, ये देश है यूएसए और दूसरे नंबर पे इंडिया है। और भारत ने 6% जो प्रोक्योरमेंट किए थे यूएन ने, उसमें भारत ने कंट्रीब्यूट किया था लगभग 803 मिलियन डॉलर। भारत ने अभी-अभी एक 35 मिलियन का लोन एग्रीमेंट साइन किया है Assam state public financial institution reforms project के लिए। कौन से bank के साथ? यानी ये bank असम में जो पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन रिफॉर्म है उनको फंड करेगा। ये bank है वर्ल्ड bank और इसमें टोटल खर्चा आएगा 44 मिलियन डॉलर, जिसमें से 35 मिलियन डॉलर देगा वर्ल्ड bank और बाकी का पैसा देगा असम स्टेट। और 5 साल का प्रोग्राम है। और जिम योंग किम प्रेसिडेंट है वर्ल्ड bank के, जिम योंग किम। और याद रखिए कर्स्टीना जॉर्जिएवा ये है सीईओ वर्ल्ड bank की, कर्स्टीना जॉर्जिएवा। अमेरिका ने अभी अभी इशू करा है एक नया क्राइटेरिया वीजा एप्लीकेंट्स के लिए, कितने मुस्लिम देशों के लिए किया है। मुस्लिम देशों के व्यक्ति अगर अमेरिका का वीजा पाना चाहते हैं तो एक नया क्राइटेरिया है वीजा पाने का। तो ये टोटल किया है 6 देशों के लिए। ये 6 देश कौन-कौन से हैं? ये 6 देश हैं Iran, Yemen, Libya, Somalia, Sudan और सीरिया। और इन सब की कैपिटल भी इंपॉर्टेंट है। ईरान की तेहरान है, यमन की सना है, लिबिया की है त्रिपोली, सोमालिया की है मोगादिशु, सूडान की है खार्तुम और सीरिया की है दमास्कस। नीति आयोग ने अभी अभी एक प्रपोजल दिया है कि वो कोल इंडिया को कितनी कंपनियों में तोड़ देना चाहते हैं। कोल इंडिया बहुत बड़ी कंपनी है, महारत्न कंपनी है, इसको कितनी छोटी-छोटी इंडिपेंडेंट कंपनीज में तोड़ देना चाहते हैं। ये न्यू एनर्जी पॉलिसी आई है, इसमें कहा गया है। और कोल इंडिया के चेयरमैन कौन है? Mister Sutirtha, mister Sutirtha Bhattacharya. Mister Sutirtha Bhattacharya है कोल इंडिया के चेयरमैन और इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में। तो ये 7 कंपनियों में से तोड़ देना चाहते हैं। नीति आयोग जो है इसके चेयरमैन है प्रधानमंत्री मोदी, वाइस चेयरमैन है अरविंद पंगरिया और सीईओ हैं अमिताभ कांत। सबिता चौधरी, इनका निधन हो गया। ये मशहूर क्या थी? बहुत ही मशहूर, ये थी सिंगर। बंगाली फिल्मों में भी इन्होंने काम किया है और हिंदी फिल्मों में भी इन्होंने काम किया है। सो आंसर है सिंगर।
भारतीयों ने स्विट्जरलैंड के banks में 2016 में कितना पैसा जमा कराया? और याद रखिए ये सबसे कम पैसा है, आज तक के इतिहास में इतना कम पैसा कभी जमा नहीं कराया गया। ये इंफॉर्मेशन दी स्विस नेशनल bank ने। टोटल पैसा सिर्फ 4500 करोड़। शायद हो सकता है ब्लैक मनी पे इतना सरकार एक्टिव हो गई है उसको वापस लाने के लिए, इसलिए लोग कम जमा करा रहे हैं, लेकिन स्विट्जरलैंड के बैंकों में टोटल 4500 करोड़ रुपए जमा कराए भारतीयों ने 2016 के अंदर। एक सर्वे हुआ है इनमें से एक लेक के अंदर, ये ओएनजीसी यानी oil and natural oil and natural gas corporation और UNESCO United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation ने करवाया मिलके। इन्होंने इसको डिक्लेयर करने के लिए किया था यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट। तो कौन सा लेक है ये? ये लेक है मंगला जोड़ी में, उड़ीसा के अंदर। ये लेक है चिल्का लेक। चिल्का लेक भारत का सबसे बड़ा नमकीन पानी का लेक है, याद रखिए। The largest salt water lake in India is Chilka lake. तो ये है उड़ीसा के अंदर। इनमें से भारत के पंद्रहवें अटॉर्नी जनरल कौन बने हैं? अटॉर्नी जनरल बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है। तो पहले थे मुकुल रोहतगी और अब बने हैं सीनियर लॉयर के के वेणुगोपाल। एक चीज़ याद रखिए, मुकुल रोहतगी और हमारे जो सॉलिसिटर जनरल हैं, दोनों की दोनों को एक्सटेंशन दे दिया था सरकार ने, उनकी जो टेन्योर है वो बढ़ा दी थी, पर मुकुल रोहतगी बोले कि उन्हें अटॉर्नी जनरल के लिए समय नहीं है उनके पास। तो और 2015 में पद्म विभूषण मिल चुका है के के वेणुगोपाल को, ये भी याद रख सकते हैं आप। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इनमें से कौन सी कंपनी के साथ हाथ मिलाया है वोटर रजिस्ट्रेशन रिमाइंडर के लिए? यानी ये कंपनी वोटर जो है उन्हें रिमाइंड करेगी कि उन्हें रजिस्ट्रेशन करवाना है। ये कंपनी है फेसबुक। फेसबुक कंपनी के सीईओ हैं मार्क जकरबर्ग, ये इंडिया भी आए थे पिछले साल। मार्क जकरबर्ग की पत्नी है चेन जकरबर्ग और इस कंपनी के जो सीओओ हैं, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, वो हैं शेरियल सैंडबर्ग। शेरियल सैंडबर्ग। और हमारे इलेक्शन कमिश्नर हैं नसीम अहमद जईदी, ये हैं हमारे chief election commissioner. Asian Development Bank ये कितना पैसा भारत को दे रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग के लिए, यानी आधारिक संरचना, भूमि का रूप व्यवस्था को मजबूत करने के लिए, और immediate development needs of less developed state, यानी भारत में वो राज्य जो कम विकसित है उनके विकास के लिए टोटल कितना पैसा कमिट करा है एडीबी ने भारत को? ये पैसा है 10 बिलियन डॉलर। तो 10 बिलियन डॉलर होते हैं बासठ हजार करोड़ रुपए, अगर आप एक डॉलर की वैल्यू बासठ रुपए लेते हैं तो। तो ये याद रखिए, एशियन डेवलपमेंट bank के हिसाब से भारत का जीडीपी कितना ग्रो करेगा? 7.4% इस फिस्कल में, यानी 2017-18, 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018 तक हम ग्रो करेंगे 7.4%, और अगले फिस्कल में यानी फाइनेंशियल ईयर 2019 में हम ग्रो करेंगे 7.6%। इनमें से कौन से देश के प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने कॉन्फिडेंस वोट जीता है अभी अभी पार्लियामेंट में? तो जैसे नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है जो अपोजिशन पास करती है कि भाई इनके पास मेजोरिटी नहीं है लेकिन ये जीत गए हैं, तो ये है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री Theresa May, Theresa May, Conservative Party.
चाइना की जो सबसे तेज बुलेट ट्रेन है, इसका नाम इन्होंने रखा है फुक्सिंग। तो इसने अभी अभी ये शुरू हो गई है, बीजिंग से शंघाई तक चलेगी। क्या स्पीड है इसकी? ये चाइना की सबसे तेज बुलेट ट्रेन है और इसकी स्पीड है 400 किलोमीटर प्रति घंटा, 400 किलोमीटर पर आवर। और ये 1200 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है शंघाई से बीजिंग का, वो कवर करेगी सिर्फ 5 घंटे 45 मिनट में। तो आंसर है 400 किलोमीटर पर आवर। अब आपके लिए आज का चौथा सवाल, भारत की जो सबसे फास्ट ट्रेन है वो दिल्ली से आगरा तक चलती है, क्या आप उसका नाम कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं? कौन सी ट्रेन है भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन? जो इलेक्शन कमीशन है उसने अभी अभी अनाउंस करा है कि इलेक्शन होंगे वाइस प्रेसिडेंट पद के लिए। देखिए, आपको वाइस प्रेसिडेंट के बारे में एक बड़ी अच्छी चीज बता देता हूं। भारत के पहले राष्ट्रपति थे राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, और जब राजेंद्र प्रसाद हमारे प्रेसिडेंट थे तो हमारे वाइस प्रेसिडेंट कौन थे उस वक्त? डॉक्टर सर्वोपल्ली राधाकृष्णन। और डॉक्टर सर्वोपल्ली राधाकृष्णन जो थे बाद में फिर हमारे प्रेसिडेंट बने। दूसरे प्रेसिडेंट कौन थे भारत के राजेंद्र प्रसाद के बाद? जो पहले वाइस प्रेसिडेंट थे सर्वोपल्ली राधाकृष्णन, जिनके बर्थडे हम टीचर डे मनाते हैं। और जो डॉक्टर सर्वोपल्ली राधाकृष्णन थे ये दो टर्म्स के लिए वाइस प्रेसिडेंट थे, यानी 10 साल के लिए थे। वाइस प्रेसिडेंट 5 साल के लिए होता है, लेकिन ये दो बार थे, 10 साल के लिए थे। उसके बाद अगले 50-60 सालों में कोई भी वाइस प्रेसिडेंट एक टर्म से ज्यादा के लिए नहीं रहा, सब एक टर्म के लिए रहे। लेकिन अभी जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट रिटायर हो रहे हैं हमीद अंसारी, ये 10 साल के लिए रहे हैं, ये दो टर्म करके गए हैं। तो पहले इन्होंने टर्म की 2007 से 2012, फिर 2012 से 2017। तो ये याद रख सकते हैं, यानी भारत के इतिहास में आज तक दो ही ऐसे वाइस प्रेसिडेंट हुए हैं जिन्होंने दो टर्म्स करी हैं, 10 साल करे हैं, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और हमीद अंसारी। और वाइस प्रेसिडेंट के जो चुनाव होंगे वो होंगे 5 अगस्त को। इसके साथ साथ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी होने वाले हैं। तो यूपीए की तरफ से हैं मीरा कुमार, जो लोकसभा स्पीकर थी पहले, बाबू जगजीवन राम की बेटी हैं, दलित लीडर हैं। और एनडीए की तरफ से बिहार के जो गवर्नर थे, अब उन्होंने रिजाइन कर दिया है, रामनाथ कोविंद। तो मोस्ट प्रोबेबली रामनाथ कोविंद अगले भारत के राष्ट्रपति होंगे, क्योंकि बीजेपी के पास काफ़ी मेजॉरिटी है। इनमें से कौन सा राज्य है जहां पे पशुओं के लिए पहला ब्लड bank बना है? अगर किसी पशु को खून चाहिए तो अवेलेबल होगा। ये Orissa university of agriculture and technology ने बनाया है, 3.5 करोड़ रुपए की लागत से लगभग। तो उड़ीसा आंसर है। और उड़ीसा के जो गवर्नर हैं वो हैं डॉक्टर एस सी जामिर, और मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, बीजू जनता दल पार्टी के। इनमें से कौन सा देश है जिसने एक नया कानून पास करा है? इसके हिसाब से जो सरकार है अब वो अपने ही जासूसों पे नज़र रख सकती है, उनकी प्रॉपर्टी को सीज कर सकती है, उनको सर्च कर सकती है और उनको मोबिलाइज कर सकती है। ये जो कानून है ये अभी अभी बनाया है चाइना ने। चाइना ने ये कानून बनाया है और चाइना के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग। राजधानी है बीजिंग, जहाँ पे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट bank का हेडक्वार्टर है, और करेंसी है रेनमिनबी या युआन।
फेमिना मिस इंडिया कौन बनी है इस साल 2017? फेमिना मिस इंडिया हरियाणा की हैं, इनका नाम है मनुषी छिल्लर। दूसरे नंबर पे रही साना दुआ, साना दुआ है जम्मू कश्मीर की, और तीसरे नंबर पे प्रियंका कुमारी जो है बिहार से। तो ये हैं वो तीन। हमारा जो वित्त मंत्रालय है उसने गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स का कौन सा ऐसा प्रोविजन है जो 1 जुलाई से लागू न करने का निर्णय लिया है, और इन्होंने कहा है कि बाद में लागू करेंगे। तो ये है TDS, TCS, tax deduction and collection at source, ये सेपरेट नोटिफिकेशन जाएगा और ये बाद में अप्लाई होगा। तो जो सेंट्रल जीएसटी एक्ट है उसके तहत नोटिफाई कर दिया गया है। जो टीडीएस है वो 1% पे कलेक्ट होगा। Payments to suppliers of goods और services in excess of 2.5 lakh, यानी 2.5 लाख से ज़्यादा पर। और अगर कोई 2 महीने में शुरू के कोई रॉन्ग एंट्री भी कर देता है तो उस पर कोई पेनल्टी नहीं लगेगी, क्योंकि अभी, अभी जीएसटी नया है तो उसमें गलतियां होने की गुंजाइश है। और इसको इंप्लीमेंट कौन करेगा? जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्स है, तो हमारा जो इनडायरेक्ट टैक्स का डिपार्टमेंट है central board of excise and custom. अब इसका नाम, अ, सीबीआईसी था, अब सीबीईसी कर दिया है। पहले इसका नाम था central board of indirect, uh, taxes and customs. तो ये भी याद रखिए, अ, सीबीआईसी से सीबीईसी इसका नाम कर दिया गया है। और, अ, इसके लिए एक स्पेशल सेशन भी, स्पेशल सेशन भी बुलाया पार्लियामेंट ने, जो सिर्फ इससे पहले 3 बार हुआ है। एक जब हमें स्वतंत्रता मिली थी 47 में, एक जब 25 साल पूरे हुए थे 72 में, और एक जब 50 साल पूरे हुए थे 1997 में। तो ये चौथी बार है स्पेशल सेशन बुलाया गया है। यूनियन कैबिनेट ने अभी अभी अप्रूवल दिया है एमओयू को इंडिया और यूएसए के बीच में। तो इंडिया और अमेरिका ने किस चीज़ के ऊपर एक एमओयू साइन किया है? ये इन्होंने साइन किया है होमलैंड सिक्योरिटी में। होमलैंड सिक्योरिटी में हम आपस में आपसी सहयोग करेंगे। इनमें से कौन सा देश है जिसके पार्लियामेंट ने सेम सेक्स मैरिज को पास कर दिया, यानी इस देश में समलैंगिक जो हैं वो अब शादी कर सकते हैं आपस में। ये किया है जर्मनी ने। जर्मनी की चांसलर हैं एंजेला मर्कल, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, करेंसी है यूरो, और प्रेसिडेंट जो है वहाँ के अगेन पावरलेस होते हैं, बहुत पावर नहीं होती। इनका नाम है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमायर। इनमें से, अ, जो हमारा एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री है उसने इकोनॉमिक रिलेशंस सेक्रेटरी किसे अपॉइंट किया है? इकोनॉमिक रिलेशन सेक्रेटरी होंगे विजय केशव गोखले, और हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं सुषमा स्वराज। और भारत के ग्रीस में राजदूत कौन होंगे? ग्रीस की राजधानी एथेंस है, ग्रीस को हिंदी में बोलते हैं यूनान। यूनान में हमारे जो राजदूत हैं अगले वो होंगी शम्मा जैन। और एम्बेसडर वर्ड हम यूज़ करते हैं, अ, जनरली राजदूत के लिए, लेकिन, अ, अगर कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं उनमें हम वर्ड यूज़ करते हैं हाई कमिश्नर। तो अगर मैं बोलूँ पाकिस्तान में राजदूत कौन है भारत के, तो मैं एम्बेसडर नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा हाई कमिश्नर। तो शम्मा जैन है आंसर। और ग्रीस की राजधानी एथेंस है, जहाँ पे पहले ओलंपिक खेल हुए थे 1896 में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी अभी इनॉग्रेशन किया है एक इवेंट का। नर्मदा का जो पानी है उसके अंदर ये मतलब नर्मदा का जो पानी है इनमें से एक बाँध है, डैम है, उसमें भरे भरा गया है। और ये सुन्नी या सौराष्ट्र नर्मदा अवतारण इरिगेशन प्रोजेक्ट है, जिसे बोलते हैं सोनी प्रोजेक्ट शॉर्ट में। तो ये कौन सा डैम है, किस कौन से डैम की बात हो रही है? ये डैम है अजी डैम, अजी डैम। और इसके अलावा इन्होंने अट्ठारह हज़ार दिव्यांग यानी विकलांगों के लिए नरेंद्र मोदी जी ने एक शब्द दिया था दिव्यांग, उनको एड्स भी दिए हैं काफ़ी सारे, ऐसी चीज़ें दी हैं जो उनकी मदद कर सकती हैं, जैसे बैसाखी, तो उनको एड कहा जाता है। और राजकोट के अंदर ये किया इन्होंने। भारत ने अभी अभी कंडक्ट किया छठा अध्याय जॉइंट ट्रेड कमेटी का। ये मीटिंग हुई भारत की जॉइंट ट्रेड कमेटी। हमारी ट्रेड और कॉमर्स के लिए मिनिस्टर हैं ये निर्मला सीतारमन, इनका फोटो है, मैं गलती से सुषमा स्वराज बोल रहा था। तो ये निर्मला सीतारमन है हमारी कॉमर्स एंड ट्रेड की मिनिस्टर, और ये हमने किया है म्यांमार के साथ। म्यांमार की जो राजधानी है वो है ने पी डाओ, ने पी डाओ। प्रेसिडेंट हैं हतिन कयाओ, और म्यांमार का पुराना नाम है बर्मा, इसीलिए यहाँ की जो मुद्रा है उसका नाम है बर्मीज कयात। और म्यांमार की 2006 से पहले राजधानी थी रंगून या यंगून जिसे कहते थे। भारत का जो बॉर्डर है 1600 किलोमीटर का बॉर्डर है म्यांमार के साथ, तो ये सब चीज़ें याद रखिए। हमारी जो गवर्नमेंट है उसने जो वीज़ा फ़ी है फॉरेन इंडिविजुअल्स के लिए वो बढ़ा दी है। तो ये कितने परसेंट बढ़ाई है ये आपको बताना है। तो वीज़ा फ़ी बढ़ा दी है पचास परसेंट, पचास परसेंट। टूरिस्ट वीज़ा जो है वो एक साल तक के लिए अब कॉस्ट करेगा वन फिफ्टी थ्री डॉलर, पहले था सौ डॉलर। तो आप देख सकते हैं लगभग पचास परसेंट ये बढ़ा दिए। इजिप्ट के जो राष्ट्रपति हैं अब्दुल फताह अल सीसी, उन्होंने एक ट्रीटी साइन करी है। दो टापू हैं लाल समुद्र में, रेड सी में, एक है तिरान और दूसरा है सनाफिर। ये दोनों कौन से देश को दे दिए हैं इस ट्रीटी के तहत? ये दो आइलैंड जो हैं ये आ, हमेशा से वैसे इसी देश के थे, ये देश है सऊदी अरेबिया, लेकिन 1950 वगैरह में अरब इजरायली टेंशन के वक्त ये इजिप्ट के पास ये रखवा दिए थे। इजिप्ट की राजधानी है केयरो, नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है, बिल्कुल जो ईस्टर्न फ्रंट है वहां पे। इनमें से कौन से शहर की मेट्रो है जो ड्राइवरलेस ट्रेन शुरू कर रही है अक्टूबर से, यानी इन मेट्रो को चलाने के लिए अब ड्राइवर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये हो रहा है दिल्ली मेट्रो में, और सबसे पहले ये मैजेंटा लाइन पे कर रहे हैं। जो दिल्ली में रहते हैं वो जानते होंगे, ये जो जनकपुरी से जनकपुरी वैसे बॉटनिकल गार्डन तक जो मेट्रो जाती है उसमें हो रहा है सबसे पहले, फिर बाकी में भी करने की सोचेंगे। और इसके अलावा वाईफाई भी प्रोवाइड किया जा रहा है ट्रेन्स के अंदर, मेट्रो ट्रेन के अंदर, और एलईडी लाइटिंग भी लगाई जा रही है। तो काफ़ी परिवर्तन हो रहे हैं।
एक बात याद रखिए, जो मेट्रो ट्रेन है वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंडर नहीं आता, वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट के अंडर आता है, जो हमारे मिनिस्टर हैं जिसके वेंकैया नायडू, जो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर भी हैं। इनमें से कौन सा देश है जिसकी अंडर 19 क्रिकेट टीम ये चेन्नई में ट्रेनिंग ले रही है? अंडर 19 वर्ल्ड कप क्वालिफायर जो सिंगापुर में हो रहे हैं उससे पहले ट्रेनिंग ये ले रहे हैं इंडिया के अंदर। ये टीम है अफगानिस्तान की टीम। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की जो टीम है वो नोएडा के अंदर ट्रेनिंग ले रही है। और ये बताइए, जो हमारा ministry of human resource development है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो है, उन्होंने एक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनाई है, उस पे उसके लिए एक कमेटी बनाई गई है। उस कमेटी की अध्यक्षता कौन करेगा? इस कमेटी की अध्यक्षता करेंगे मिस्टर कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंगन। तो इस कमेटी का नाम रखा गया है कस्तूरी रंगन कमेटी। और जो नेशनल पॉलिसी एजुकेशन में सबसे पहली बार 1986 में बनी थी, फिर इसमें बदलाव आए थे 1992 में। तो इस कमेटी में बहुत सारे लोग हैं और हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट एचआरडी के अंडर आता है, तो वो है प्रकाश जावड़ेकर। इनमें से कौन सा रैंसमवेयर है जिसने जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट, जवाहरलाल नेहरू जो बंदरगाह है उसको नावा शेवा भी बोलते हैं, नावा शेवा मुंबई के बिल्कुल पास है, मुंबई का लोड कम करता है। तो 3 टर्मिनल उसके अटैक कर दिए इस वायरस ने। क्या नाम है इस वायरस का? इसका नाम है पेटिया, P E T Y A। और रशिया भी अफेक्ट हुआ इससे, यूक्रेन भी अफेक्ट हुआ, सिर्फ भारत ही अफेक्ट नहीं हुआ। एक और बात, जो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है, कंटेनर पोर्ट। दिल्ली की जो सरकार है उसने आधार कार्ड को अनिवार्य कर दिया है, मैंडेटरी कर दिया है। इनमें से कौन सी चीज़ के लिए? अगर आप इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा चलाना चाहते हैं और उसके लिए सब्सिडी चाहते हैं तो आधार कार्ड नंबर ज़रूरी है। दिल्ली जो है उसमें आम आदमी पार्टी की सरकार है, केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं, अनिल बैजल गवर्नर हैं और इकतीस हजार इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा चल रहे हैं अभी दिल्ली के अंदर। एन गुरुसामी, इनका भी अभी निधन हो गया। तो जो एन गुरुस्वामी हैं ये कौन से राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के आ, कम्युनिस्ट लेजिस्लेटर थे, ये बताइए। ये थे पुडुचेरी के। अभी पुडुचेरी की गवर्नर बहुत न्यूज़ में रहती है, किरण बेदी। इनकी लड़ाई चल रही है वहाँ की सरकार से, क्योंकि वो ये बोल रहे हैं कि ये काफ़ी दखलंदाजी करती हैं। पुडुचेरी के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं वी नारायण स्वामी, कांग्रेस के हैं। पुडुचेरी और दिल्ली ये दो एकमात्र ऐसे आ, दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरी हैं, जिनमें चीफ मिनिस्टर है और लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा भी है। स्टेट, राज्य में और यूनियन टेरिटरी में फ़र्क ये होता है कि यूनियन टेरिटरी में चीफ मिनिस्टर नहीं होता है, लेकिन दिल्ली और पुडुचेरी इसमें अपवाद है, एक्सेप्शन है। दिल्ली में केजरीवाल है और पुडुचेरी में वी नारायण स्वामी। एक ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू करा है हमारे केंद्र जो मिनिस्टर हैं, मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, उन्होंने ये राज, राज्य के जो कर्मचारी हैं उन्हीं के लिए स्टार्ट करा है। इसका नाम इन्होंने क्या रखा है? इसका नाम रखा है comprehensive online modified modules on induction training, short में commit, C O double M I T, commit. इसमें लगभग 3.3 लाख ऑफिशियल हैं जिनको ट्रेन किया जाएगा। 6 राज्यों के अंदर ये किया है इन्होंने स्टार्ट। और ये हमारे मिनिस्टर हैं किस चीज़ के? डॉक्टर जितेंद्र सिंह। ये मिनिस्टर हैं पब्लिक ग्रीवेंसेस के, पेंशन के, उसके ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं doctor Jitendra Singh. Indian women, हमारी जो भारतीय महिलाओं की थ्रोबॉल टीम है, उसने कौन सी टीम को हरा के काठमांडू के अंदर जो वर्ल्ड गेम्स हुए थे उसमें थ्रोबॉल के अंदर गोल्ड मेडल जीता है? तो इन्होंने फाइनल में हराया पाकिस्तान को। तो एक तरह से जो क्रिकेट का बदला है वो इन्होंने ले लिया। और याद रखिए जो मैन की टीम है हमारी, उन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है, उन्होंने फाइनल में हराया बांग्लादेश को। और काठमांडू जो है ये सार्क का हेडक्वार्टर है, South Asian Association for Regional Cooperation, जिसमें 8 देश आते हैं। तो ये सब तथ्य आप याद रख सकते हैं। इनमें से कोयम्बटूर में कौन सी बिल्डिंग है जो दुनिया की दूसरी highest ranking green building under LEED certification आ गई है? कहने का मतलब ये कार्बन न्यूट्रल बिल्डिंग है, इससे वातावरण को कोई नुकसान नहीं है और ये 64% बिजली बचाती है। इसका स्कोर 110 में से 103 है। इसका नाम है बिल्डिंग का सिएरा ओडीसी, सिएरा ओडीसी। ये बिल्डिंग कोयम्बटूर में और कोयम्बटूर है तमिलनाडु में। इनमें से कौन से व्यक्ति को बेस्ट पार्लियामेंटेरियन अवार्ड 2016 का दिया है लोकमत मीडिया ग्रुप ने? लोकमत मीडिया ग्रुप ने जो सबसे अच्छा सांसद का अवार्ड दिया है इसे, कौन है ये व्यक्ति? ये है एन के प्रेमचंद्रन, एन के प्रेमचंद्रन। और जो लोकमत मीडिया ग्रुप है ये न्यूज़पेपर वगैरह छापता है, मैगजीन छापता है, मराठी, हिंदी, इंग्लिश वगैरह कई भाषाओं के अंदर। और अब आप पूछेंगे ये कौन है एन के प्रेमचंद्रन, तो ये सांसद हैं, ये कोल्लाम से सांसद हैं, केरल, कोल्लाम है केरल में। इनमें से कौन सा देश है जिसने दुनिया का पहला फॉरेस्ट सिटी बनाना शुरू कर दिया है पॉल्यूशन से लड़ने के लिए? इतना पॉल्यूशन है इस देश में, खासकर हवा का पॉल्यूशन। ये देश है चाइना। चाइना बना रहा है फॉरेस्ट सिटी, यानी जंगल और जंगल में शहर होगा। तो उस तरह से ये कर रहे हैं, इसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं। और कहाँ पे बन रहा है चाइना में? ये बन रहा है लिया झाऊ नाम की जगह है जो वहाँ के गुआंगजी प्रोविंस के अंदर है। इसमें 30,000 लोग रह सकते हैं और लगभग 900 टन ऑक्सीजन ये प्रोड्यूस करेगा, यानी वातावरण में देगा। हम वर्सेस डेंगू, ये कैंपेन शुरू करा है कौन से राज्य की सरकार ने डेंगू से निपटने के लिए। देखिए डेंगू एक मच्छर काटने से फैलता है जिसको बोलते हैं एडिस इजिप्टी। वैसे तो वायरस से फैलता है, लेकिन इस वायरस को लेके ये मच्छर उड़ता है। एडिस इजिप्टी नाम का ये मच्छर है, बहुत छोटा मच्छर होता है, एकदम सफ़ेद रंग का, बहुत ही छोटा। और ये सीजनल होता है, मतलब हर बार डेंगू नहीं फैलता, सीजनल होता है डेंगू। तो कौन से राज्य की सरकार ने स्टार्ट करा है? ये करा है हरियाणा की सरकार ने। और अगर आपको डेंगू हो जाए तो आपका जो प्लेटलेट काउंट है वो काफ़ी कम हो जाता है और जॉइंट पेन होता है, आपको बुखार होता है, तो काफ़ी सारे लक्षण इसके होते हैं। इसके अलावा इन्होंने एक इंश्योरेंस स्कीम भी स्टार्ट करी है जिस, सरकार ने, जिसमें बीस हज़ार रुपये तक आपको दिए जाएंगे डेंगू की ट्रीटमेंट के लिए।
मैन सिंगल का टाइटल गैरी वेबर ओपन, ये हैले जर्मनी में हुआ था, ये किसने जीता? ये बहुत बार जीत चुके हैं ये खिलाड़ी, इसको विंबलडन से जस्ट पहले होता है ये गैरी वेबर ओपन। एक होता है स्टेला आर्टोइस, जिसे क्वींस ओपन कहते हैं, तो चॉइस होती है या तो वेबर ओपन खेल लीजिए या स्टेला आर्टोइस खेल लीजिए। तो ये खिलाड़ी हर साल गैरी वेबर ओपन खेलते हैं। तो ये जीता है रॉजर फेडरर ने। रॉजर फेडरर सबसे ज़्यादा बार विंबलडन जीत चुके हैं और अब विंबलडन आने वाला है। विंबलडन घास पे खेला जाता है, ये टूर्नामेंट भी घास पे खेला जाता है। इन्होंने फाइनल में हराया अलेक्जेंडर ज़वारेव को, ये भी याद रखिए। और ये ATP world tour 500 series का टूर्नामेंट है, तो ये सब चीज़ें याद रख सकते हैं। तो देखना होगा रॉजर फेडरर इस बार भी विंबलडन जीत पाते हैं या नहीं। इंडियन आर्मी जो सिविलियंस हैं, नागरिक हैं, उन्हें रिक्रूट करना चाह रही है पीस स्टेशन के ऊपर। तो इसके लिए इन्होंने एक सिस्टम है वो शुरू करा है। इसमें जो सोल्जर हैं वो इन ऑफिसर्स को आ, उनकी ड्यूटी निभाने में मदद करेंगे, जो पीस स्टेशन पे सिविलियंस वो होंगे। इसका नाम इन्होंने क्या रखा है? इसका नाम है सहायक। सहायक का मतलब यह है कि जो ऑफिसर्स हैं उन्हें प्रोटेक्ट करेंगे, उनके जो हथियार वगैरह हैं उन्हें मेंटेन करेंगे, इक्विपमेंट को मेंटेन करेंगे। इसको बडी सिस्टम भी कहा गया है। इनमें से कौन सी एजेंसी है जिसने अपना पीडीआर पूरा कर लिया, यानी प्रिलिमिनरी डिसीजन रिव्यू पूरा कर लिया है इसके सुपरसोनिक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट डिजाइन के लिए? ये किसने किया है? ये किया है नासा ने। और low boom flight demonstration flight demonstration यानी एलबीएफडी, ये एक तरह का जहाज है और इसको हम एक्स प्लेन भी बोलते हैं। और नासा ने इसके लिए पार्टनरशिप करी है लॉकहीड मार्टिन के साथ, जो बहुत मशहूर लड़ाकू विमान बनाने वाली कंपनी है। भारतीय मूल का वो कौन सा बच्चा है जो जिसका आईक्यू 162 आया है मेंसा आईक्यू टेस्ट में? आईक्यू क्या होता है? आईक्यू बताता है आपका दिमाग कितना तेज है। आईक्यू को हम डिफाइन करते हैं mental age divided by chronological age. जो नॉर्मल आईक्यू होता है वो 100 का होता है। अगर 100 से कम है तो आप मंदबुद्धि हैं और 100 से ज़्यादा है तो आप तेज़ हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मान लो अगर आप आपकी एज है 10 साल और आपका दिमाग चलता है किसी 12 साल के बच्चे जितना, तो आपकी मेंटल एज हो गई 12, लेकिन आपकी जो नॉर्मल एज है, क्रोनोलॉजिकल एज हो गई 10, तो इसको आप 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका आईक्यू हो गया 120। तो इस तरह से बड़े आसानी से आप आईक्यू कैलकुलेट कर सकते हो। इस बच्चे का आईक्यू आया है 162। तो ये बच्चा जो है ये जीनियस है एकदम, और इसका आईक्यू अल्बर्ट आइंस्टाइन और स्टीफन हॉकिंग से भी ज़्यादा है। अल्बर्ट आइंस्टाइन का आईक्यू 160 बोला जाता है और स्टीफन हॉकिंग का भी 160 बोला जाता है। इस बच्चे का नाम है अर्नव शर्मा। इनमें से किसने अपनी अपनी अभी शपथ ली है? ये यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जिसे बोलते हैं UPSC, उसके office and secrecy as member, ये मेंबर बने हैं UPSC के। तो UPSC हर साल आईएएस का exam कंडक्ट करता है और भी बहुत exam है जो UPSC कंडक्ट करता है। और इनका नाम है डॉक्टर मनोज सोनी। और एक बात और याद रखिए, UPSC के जो चेयरमैन है उनका नाम बहुत exam में आता है, तो इनका नाम है डेविड सलील मलिया, अजीब सा नाम है, एक मैं लिख देता हूँ, S Y I E M L I E H, David Syiemlieh, ये नाम है। और UPSC का चेयरमैन अगर कोई बन जाता है तो वो दोबारा UPSC का चेयरमैन नहीं बन सकता, ये भी याद रखिए। इनमें से कौन सी कंपनी है जो बंद हो रही है अब? आ, ये अपना यूरेशिया एनालिटिकल सर्विसेज फैसिलिटी जो है पुणे के अंदर, ये उसको बंद कर रहे हैं। ये यूरेशिया एनालिटिकल सर्विसेज फैसिलिटी है कोका कोला की, तो ये इसे बंद कर रहे हैं। और कोका कोला की ये सबसे बड़ी टेक्निकल और इनोवेशन सेंटर था भारत के अंदर, ये अब उसे बंद कर रहे हैं। अमरनाथ यात्रा होती है, अभी चल रही है अमरनाथ यात्रा, और कैलाश मानसरोवर यात्रा भी चल रही है अभी नेपाल में जो होती है। तो अमरनाथ श्राइन बोर्ड जो है, S A S B, Shri Amarnath ji shrine board, उसने जो अपना बीमा है, इंश्योरेंस कवर है, ग्रुप इंश्योरेंस कवर यात्रियों के लिए, पिलग्रिमेजेस के लिए और सर्विस प्रोवाइडर के लिए, वो 1 लाख रुपए से बढ़ा दिया है। कितना कर दिया है अब? अब इन्होंने कर दिया है 3 लाख रुपए। और ये अनाउंसमेंट करी गवर्नर ने। जम्मू कश्मीर के गवर्नर कौन है? एन एन वोहरा, और ये चेयरमैन है श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड के भी। माइक्रो स्मॉल और मीडियम साइज एंटरप्राइज डे ये कब मनाया जाता है? जो लघु उद्योग हैं, जो मीडियम साइज के उद्योग हैं, अति लघु, उनके लिए मनाते हैं हम 27 जून को। इस बार पहली बार ये मनाया गया है। और international council for small business जिसे बोलते हैं आईसीएसबी के हिसाब से 90% जो लोग हैं वो इनफॉर्मल एमएसएमईज या फॉर्मल एमएसएमईज में होते हैं। तो एमएसएमईज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और 50% जो देश का जीडीपी है वो एमएसएमईज पे निर्भर करता है। 11वां नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे 29 जून को मनाया गया। इस दिन कौन से व्यक्ति का जन्मदिन होता है? बहुत ही मशहूर, बहुत ही माने हुए स्टैटिस्टिशियन थे, इनका बर्थडे होता है, तो इनका नाम है P C Mahalanobis. Super important question है ये। 2007 में सरकार ने शुरू किया था ये मनाना, और इस बार इसका थीम था एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैटिस्टिक्स, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टैटिस्टिक्स। और इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट है वो है कोलकाता में, प्रोफेसर महालनोबिस ने बनाया था 1931 में। तो ये सब चीज़ें याद रखिए। अभी जो इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट है उसके चेयरमैन हैं गोवर्धन मेहता, गोवर्धन मेहता। और अगर मैं आपसे पूछूं इस वक्त भारत के चीफ स्टैटिस्टिशियन कौन है, जिसको बोलते हैं CSI, chief statistician of India, इनका नाम है doctor T C A Anant, doctor T C Anant. और हमारे मिनिस्टर कौन है स्टैटिस्टिक्स के लिए? सदानंद गौड़ा, जो कर्नाटक के हैं। इनमें से कौन सी कंपनी है जो दुनिया की सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग एयरलाइन बन गई है? इसकी जो स्टॉक है उसमें 2017 में 124% का इंक्रीज हुआ है। तो ये कंपनी है स्पाइस जेट, और स्पाइस जेट जो कंपनी इसके मालिक हैं अजय सिंह, तो नाम याद रखिए अजय सिंह, ये इसके फाउंडर भी हैं और चेयरमैन भी हैं। और अभी इन्होंने 26 बिलियन डॉलर का प्लेन ऑर्डर करे हैं, बहुत सारे प्लेन खरीद रही है ये। 800% इसने गेन करा है दो हज़ार सोलह, दो हज़ार, दो हज़ार चौदह से, तो इतनी ज़्यादा अच्छी ये चल रही है कंपनी स्पाइस जेट।
हम international day of the tropics ये कब मनाते हैं? ट्रॉपिक्स क्या होता है? जो सूरज के जहाँ किरणें सीधी आती हैं, ये इक्वेटर है, इक्वेटर के आसपास ये पूरा ट्रॉपिकल एरिया होता है, फिर सब ट्रॉपिकल होता है, फिर टेम्परेट होता है, इस तरह से। तो ट्रॉपिकल एरिया में भारत का कुछ हिस्सा आता है और अफ्रीका है, जैसे काफ़ी सारे सूरज की रोशनी बहुत तेज़ होती है, यहाँ पे बारिश बहुत आती है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी होते हैं, जैसे अमेजॉन फॉरेस्ट है साउथ अमेरिका में या कॉन्गो में है, तो इनको बोलते हैं ट्रॉपिकल एरिया। चालीस परसेंट जो दुनिया का सरफेस एरिया है वो ट्रॉपिक्स में आता है और अस्सी परसेंट दुनिया की बायोडाइवर्सिटी, जैविक विविधता ट्रॉपिक्स में आती है। उनतीस जून को मनाते हैं international day of the tropics. Romania देश के अगले प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? रोमानिया एक देश है, यूरोप में छोटा सा देश है, इसकी राजधानी है बुखारेस्ट। और रोमानिया के नए प्रधानमंत्री रिप्लेस करेंगे मिस्टर सोरिद ग्रिंदन्यू को, इनका नाम है मिहाई तुदोसे। मिहाई तुदोसे। रोमानिया की मुद्रा है leu, L E U, leu. Dangal picture, ये पहली पिक्चर बन गई है दंगल जिसने 2000 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। ये आज तक के भारत के इतिहास में सबसे ज़्यादा पैसा कमाया है। तो ये बताइए कि दंगल ने सबसे ज़्यादा पैसा कौन से देश से कमाया है? तो आप हैरान होंगे ये जान के, ये देश है चाइना। चाइना से कमाया है। 189 मिलियन डॉलर इसने 2000 करोड़ में से चाइना से कमाया है। और ये पांचवी फिल्म है पूरी दुनिया में नॉन इंग्लिश, जो इंग्लिश में नहीं है, जो जिसने 300 मिलियन डॉलर यानी 2000 करोड़ रुपए का मार्क क्रॉस किया है। तो ये है दंगल। तो ये दंगल जो फिल्म है ये एक मशहूर रेसलर है हरियाणा के, उनके जीवन पे बनी थी। क्या आप उनका नाम कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं? ये है आपका पांचवा सवाल। इनमें से कौन व्यक्ति हैं जिन्हें best astrologer of the world का अवार्ड मिला है? Russian Indian economic dialogue round table जो मॉस्को के अंदर हुई थी, यानी सबसे अच्छे ज्योतिषी दुनिया के कौन है ये? इनका नाम है टी एस विनीत भट्ट। ये दुनिया के सबसे अच्छे ज्योतिषी का अवार्ड इन्हें मिला है, एस्ट्रोलॉजर का अवार्ड इन्हें मिला है। भारत के कौन, भारत की कौन सी बॉडी बिल्डर हैं जो मिस वर्ल्ड बनी है बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप के अंदर? Miss world in body building नाम की चैंपियनशिप होती है, वेनिस के अंदर हुई थी। वेनिस आप जानते हैं इटली के अंदर है, इटली की राजधानी रोम है। रोम में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है। इस तरह से पढ़ा करिए कनेक्ट करके। खैर, कौन, क्या नाम है इनका? इनका नाम है भूमिका शर्मा। भूमिका शर्मा। इनमें से कौन सा देश है जिसने अपना पहला पासपोर्ट इशू करा है, जिसमें एक ट्रांसजेंडर कैटेगरी भी है? जब आप पासपोर्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो मेल होता है, फीमेल होता है। अब एक और कॉलम रहेगा एक्स। एक्स मतलब आप हैं विपरीत लिंग व्यवहार उत्सुक, यानी ट्रांसजेंडर। तो और ये एक्स जो ये इशू करा है पासपोर्ट, आ, ये किया है एक ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट के लिए जिनका नाम है फरजाना जान। तो ये देश है पाकिस्तान, पाकिस्तान ने किया है। और 2009 में जो पाकिस्तान है वो दुनिया के सबसे पहले देशों में से एक बना था जिसने जो थर्ड सेक्स है उसे रिकॉग्नाइज किया था कि मेल और फीमेल के अलावा भी और जेंडर पॉसिबल हैं। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है नवाज शरीफ।
के आर मोहनन, इनका निधन हो गया। ये मशहूर क्या थे? ये मलयालम फिल्में बनाते थे, तो ये थे फिल्म मेकर। इनमें से कौन सा कंट्री है जिसने अभी अभी बुलावा इंटरनेशनल बैलिस्टिक मिसाइल को टेस्ट फायर किया है अपने यूरी डोलगोरुकी सबमरीन से? ये देश है रशिया। और इन्होंने कौन से समुद्र के अंदर ये किया है? बेरेंट्स सी के अंदर। दस वॉरहेड कैरी कर सकती है ये, 150 किलो टन बारूद लेके 10,000 किलोमीटर तक वार कर सकती है। उत्तर प्रदेश के चीफ सेक्रेटरी कौन बने हैं नए? उत्तर प्रदेश के पहले थे राहुल भटनागर, इनको रिप्लेस करेंगे मिस्टर राजीव कुमार। राजीव कुमार। और जो राहुल भटनागर हैं उन्हें नोएडा ट्रांसफर कर दिया है, ग्रेटर नोएडा। अब हैं मिस्टर राजीव कुमार और उत्तर प्रदेश के गवर्नर हैं राम नायक। इनमें से कौन सा शहर है जिसे डिक्लेयर कर दिया गया है वर्ल्ड बुक कैपिटल यूनेस्को के द्वारा 2019 के लिए? यह है शारजा। 2019 के लिए शारजा। अगर मैं पूछूं 2018 के लिए तो एथेंस, 2017 के लिए तो कोनाकरी। तो ये सब याद रखिए। वैसे नई दिल्ली भी था 2003 में। और शारजा है कहां पे? शारजा है यूएई में, संयुक्त अरब अमीरात में, जिसकी राजधानी है अबू धाबी। संयुक्त अरब अमीरात में सात एमिरेट्स आते हैं, उनमें से एक है शारजा। एप्पल जो कंपनी है मशहूर, उसने इनमें से कौन सी कंपनी को खरीद लिया है? ये आई ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी यूज करेगी। आई ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी होती है जो जिसे बोलते हैं ऑगमेंटेड रियलिटी। तो इससे जो तकनीकी पार्ट है फोन्स का वो और ज़्यादा अच्छा हो सकता है। इस कंपनी का नाम है सेंसो मोटोरिक इंस्ट्रूमेंट। एप्पल कंपनी के सीईओ कौन है? Tim Cook. Tim Cook. हमारी केंद्र सरकार ने अभी जो सत्ता कमीशन आया है, सातवां पे कमीशन, वो अप्रूव कर दिए हैं उसके रिकमेंडेशन जो इनमें मॉडिफिकेशन हुए थे। तो कितने मॉडिफिकेशन हुए थे जो एक जुलाई से लागू होंगे? तो ये बताइए आप कितने मॉडिफिकेशन करे हैं टोटल? टोटल है thirty four revisions, thirty four modifications. और इससे सरकार पे तीस हज़ार करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा खर्चा पड़ेगा सातवें पे कमीशन की वजह से, लेकिन इससे चौंतीस लाख एम्प्लॉयज़ को फायदा होगा। नया वर्ल्ड रिकॉर्ड 300 मीटर की रेस में किसने बना दिया? ये व्यक्ति हैं और ये मीट हुई थी ऑस्ट्रावा चेक रिपब्लिक में। तो ये इन्होंने नया रिकॉर्ड बनाया है 300 मीटर स्प्रिंट में। 30.81 सेकंड में इन्होंने ये रेस जीत ली। माइकल जॉनसन का रिकॉर्ड तोड़ दिया, बहुत पुराना। और ये रिकॉर्ड ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं है क्योंकि 300 मीटर की कोई रेस होती नहीं है, लेकिन इस बार करवाई गई थी और इनका नाम है वेड वैन निकर्क। अब उसैन बोल्ट तो रिटायर हो गए हैं, तो देखना पड़ेगा कि उसैन बोल्ट का स्थान अब कौन लेगा। इनमें से कौन सा व्यक्ति है जो भारत ने मनोनीत किया है, who has been nominated by India to the International Court of Justice? International Court of Justice जो हैग नेदरलैंड के अंदर है, नेदरलैंड को हॉलैंड भी बोलते हैं, यहाँ पे रहने वाले लोगों को डच बोलते हैं, कैपिटल है एम्स्टर्डम। तो इनका नाम है दलवीर भंडारी। दलवीर भंडारी। और दलवीर भंडारी जो हैं, अभी इनका जो current टर्म है वो फरवरी 2018 तक है। और आईसीजे में इलेक्शन होंगे नवंबर में, और अगर ये इलेक्ट हो गए तो वहाँ नौ साल के लिए फिर ये काम करेंगे।
इनमें से निफ्ट यानी national institute of fashion technology का चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है, किसे कौन चुना गया है? इनका नाम है मिस्टर राजेश शाह और इनका नाम हमारा जो कपड़ा मंत्रालय है, टेक्सटाइल मिनिस्टर, उन्होंने प्रपोज किया था। स्मृति ईरानी है इस वक्त हमारी टेक्सटाइल मिनिस्टर और प्रेसिडेंट ने अप्रूव किया था। वर्ल्ड bank ने कितना लोन दिया है भारत को स्किल इंडिया मिशन ऑपरेशन के लिए, एस I M O के लिए? टोटल लोन भारत को जो मिला है वो है 250 मिलियन डॉलर और ये छः साल का प्रोग्राम है। इसमें 15,000 लोगों को ट्रेनिंग दी जाएगी, 15,000 ट्रेनर, 3,000 एसेसर और 8.8 मिलियन यूथ यानी 88 लाख यूथ को ये बेनिफिट करेगा 15 से 59 इयर्स की एज तक। इनमें से बॉलीवुड की कौन सी एक्ट्रेस हैं जिन्हें नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है स्किल इंडिया कैंपेन का? Skill India campaign national skill development corporation ने बनाया है, एनएसडीसी ने, और एनएसडीसी के सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं मनीष कुमार। 40 करोड़ लोग ट्रेन करना चाहती है सरकार 2022 तक, काफी एम्बिशियस टारगेट है। और ये एक्ट्रेस हैं प्रियंका चोपड़ा। भेल, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, भेल जो कंपनी है, भेल कंपनी के जो सीईओ हैं वो हैं अतुल सोबती। तो भेल ने एक इनमें से कौन सी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन करा है? जापान की कंपनी है ये। अब ये मेट्रो के कोचेज बनाएगी, ट्रेन के डिब्बे बनाएगी। ये कंपनी है कावासाकी हैवी इंडस्ट्रीज और भेल का हेडक्वार्टर दिल्ली में है और सीईओ हैं अतुल सोबती। हमारे जो खेल मंत्री हैं विजय गोयल और डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कई सारे मिनिस्ट्री हैं इनके पास, साइंस, अर्थ साइंसेज, टेक्नोलॉजी और अभी क्योंकि एनवायरनमेंट पर्यावरण मंत्री उनकी डेथ हो गई, अनिल माधव दवे थे, तो उनका स्थान भी इन्हें इन्होंने ले लिया। हर्षवर्धन को एडिशनल चार्ज मिला हुआ है एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री का भी। तो विजय गोयल खेल मंत्री, minister for sports and youth affair, और Harshvardhan doctor for doctor Harshvardhan science technology earth science and you know environment ministry. इन्होंने अभी अभी तीसरा अध्याय स्लम युवा दौड़ दिल्ली के अंदर उसको हरी झंडी दिखाई। तो आपको ये बताना है कि कितनी स्लम युवा दौड़े हैं जो प्लान की गई हैं, टोटल कितनी रेसेस होंगी ये बताइए। टोटल जो रेस होंगी वो होंगी ग्यारह, ग्यारह। इनमें से कौन सी सोशल मीडिया वेबसाइट है जिसने लॉन्च करा है ऑनलाइन सिविल करेज इनिशिएटिव? कहने का मतलब अगर ऑनलाइन एक्सट्रीमिज्म हो रहा है, जैसे ऑनलाइन अगर कोई आपको बहुत ज़्यादा गाली गलौज करे या ऑनलाइन एक्सट्रीमिज्म जिसे कहते हैं, तो यूके में काफ़ी चल रहा है। इसके लिए इस वेबसाइट ने लॉन्च करा है ऑनलाइन सिविल करेज इनिशिएटिव, इसको रोकने के लिए। इसमें जो एनजीओ हैं ये उन्हें ट्रेन करेंगे, जिससे कोई भी अगर ऐसा कंटेंट जो लोगों की भावनाओं को आहत कर सकता है या लोगों को भड़का सकता है ऑनलाइन, उसे कंट्रोल करेंगे। यह किया है फेसबुक ने। International day in support of victims of torture, जो टॉर्चर किया जाता है, किसी भी तरह का उत्पीड़न वगैरह जो होता है, उसके जो विक्टिम होते हैं, जो पीड़ित व्यक्ति होते हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस होता है वो हम किस दिन मनाते हैं? 1997 में रेजोल्यूशन पास हुआ था इस दिन को मनाने के लिए, ये मनाते हैं 26 जून को।
नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी जिसे बोलते हैं एनपीपीए, उसने अभी अभी कितनी दवाइयां हैं जिन पे सीलिंग प्राइस लगा दिया है, यानी इससे ज़्यादा आप इन दवाइयों का चार्ज नहीं कर सकते। और एनपीपीए के चेयरमैन हैं भूपेंद्र सिंह, भूपेंद्र सिंह। और यह भी कहा उन्होंने कि जीएसटी की वजह से दवाइयां महंगी नहीं होंगी, एटलीस्ट 78% दवाइयां ऐसी हैं जो महंगी नहीं होंगी। तो टोटल दवाइयां जिनका प्राइस फिक्स कर दिया गया है 761। Food safety and standard authority of India जिसे बोलते हैं एफएसएसएआई, उसने इनमें से कौन सी चीज के लिए नए रूल बनाए हैं, ड्राफ्ट रेगुलेशन इशू किए हैं, इनमें से कौन सी चीज के लिए इन्होंने किए हैं? ऑर्गेनिक फूड के लिए, ऑर्गेनिक जो खाद्यान्न है उनके लिए किए हैं। और याद रखिए मिस्टर आशीष बहुगुणा ये हैं एफएसएसएआई के चेयरमैन। ओएन धर, इनका निधन हो गया। ये मशहूर क्या थे? ये इन्होंने काफ़ी सारे जम्मू कश्मीर के कई सारे मुख्यमंत्रियों के साथ काम किया है, ये ब्यूरोक्रेट थे। इनमें से कौन सा शब्द है जो ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी ने अभी-अभी इंक्लूड करा है? ये शब्द है चना। चना जिसकी आप सब्जी खाते हैं, चना। चना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? चिकपी। तो चिकपी को चना दाल होती है जैसे, तो ऑक्सफोर्ड ने जो 600 नए शब्द डाले हैं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में, उसमें से एक ये शब्द है चना, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक और बात, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने 2016 के लिए पोस्ट ट्रुथ नाम का वर्ड है, इसे को डिक्लेयर किया था word of the year. Post truth का मतलब होता है जब आपके लिए सत्य मैटर नहीं करता, सिर्फ आप जो सोचते हैं वो मैटर करता है, उसको बोलते हैं पोस्ट ट्रुथ। इनमें से कौन सी क्रिकेट टीम है जिसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है 300 या उससे ज्यादा वनडे मैचेस के अंदर सबसे ज्यादा रन बनाने का? तो ये किया है कारनामा इंडिया ने। इंडिया ने, आ, इंडिया ने छियानवे से ज्यादा बार, छियानवे बार 96 टाइम 300 से ज्यादा रन बनाए हैं, ये याद रखिए। और ये रिकॉर्ड इन्होंने जो वेस्ट इंडीज के खिलाफ सेकंड वनडे मैच हुआ था उसमें क्रिएट किया। 300 से ज्यादा रन बनाने का कारनामा इंडिया ने छियानवेवीं बार किया है, इसके लिए इन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। एक कमेटी है जो अभी-अभी board of control for cricket in India ने कॉन्स्टिट्यूट करी है। इसमें जो लोढ़ा पैनल था जिसके रिफॉर्म्स थे जो सजेस्ट किए थे उनको एनालाइज करेगी ये कमेटी। तो इस कमेटी की अध्यक्षता कौन करेंगे? 7 मेंबर हैं इस कमेटी में, इसके अध्यक्ष होंगे राजीव शुक्ला, राजीव शुक्ला। और बीसीसीआई के जो एक्टिंग सेक्रेटरी अमिताभ चौधरी वो इसके कन्वीनियर होंगे। और बस बीसीसीआई में आप इतना याद रख सकते हैं। मिस्टर सी के खन्ना ये हैं बीसीसीआई के एक्टिंग प्रेसिडेंट। भारत की क्या रैंक है 2017 सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में 128 कंट्रीज के अंदर? भारत की रैंक है पहले नंबर पे डेनमार्क है जिसकी राजधानी कोपेनहेगन है, दूसरे पे फिनलैंड है, तीसरे पे आइसलैंड है। आइसलैंड रेकियाविक है, फिनलैंड हेलसिंकी है। भारत की रैंक है बहुत ही पीछे तिरानवे, 93।
नासा ने अभी अभी इनमें से कौन से ग्रह पे एक बहुत पुराना झील है उसके कुछ नमूने सबूत के तौर पे देखे हैं कि यहाँ पे एक झील हो सकती है। ये कौन सा ग्रह है? एंशियंट लेक जहाँ पे उसके कुछ एविडेंस मिले हैं इन्हें। ये ग्रह है मंगल ग्रह यानी मार्स। याद रखिए धरती मार्स और वीनस के बीच में आती है, ठीक है। धरती जो है वो मार्स और वीनस के बीच में आती है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि धरती के ज़्यादा नज़दीक कौन है, वीनस है कि मार्स है, तो आंसर है वीनस। तो ये गलती मत करिए। कई लोग सोचते हैं हम मंगलयान वगैरह भेज रहे हैं तो मार्स ज़्यादा नज़दीक होगा, नहीं, धरती के ज़्यादा नज़दीक है वीनस यानी शुक्र ग्रह है। तो ये सब तथ्य याद रखिए। इनमें से कौन सा क्रिकेटर है जिसे सस्पेंड कर दिया है एक साल के लिए, क्योंकि ये मीडिया में, आ, मीडिया में कमेंट्स दे रहा था परमिशन के बिना। मीडिया में आ, कमेंट्स के लिए एक साल के लिए इसको बैन कर दिया है। ये है लसित मलिंगा। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने बैन कर दिया और 50% मैच फीस भी इसकी काट ली है। और श्रीलंका के जो कोच हैं उन्होंने भी अपना इस्तीफा दे दिया है। श्रीलंका के नए कोच हैं निक पोथस। निक पोथस। भारत के कौन से राज्य की सरकार है जिसने रिटायरमेंट एज है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की अट्ठावन से बढ़ा के साठ कर दी है? ये किया है अरुणाचल प्रदेश की सरकार ने। अरुणाचल प्रदेश सबसे पहले भारत में सूरज निकलता है अरुणाचल प्रदेश में। अरुण मतलब ही होता है सूरज। और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खंडू और यहाँ के गवर्नर हैं पद्मनाभा आचार्य। राजधानी है ईटानगर। इनमें से कौन सा राज्य है जिसने, जिसे अभी अभी अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस मिला है दूसरे ग्लोबल स्किल डेवलपमेंट समिट जो पेरिस के अंदर हुआ था। पेरिस जहां पे यूनेस्को का हेडक्वार्टर है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है। फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन और उनकी पार्टी का नाम है एन मार्श। ये किया है उत्तराखंड, ये अवार्ड मिला है उत्तराखंड को। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री नए हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, भारतीय जनता पार्टी के हैं। और बस आप इतना याद रखिए। इंडियन सुपर लीग, इसको ऑफिशियल स्टेटस मिल गया है, औपचारिक स्टेटस मिल गया है। कौन सी संस्था ने दिया है? इनको दिया है एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन ने, यानी एएफसी ने, एएफसी ने। और जो आईएसएल है ये आई लीग, जो इंडियन लीग होती है फुटबॉल, उसके पैरेलल चलेगी। और इस इतना ही नहीं, आईएसएल के जो विनर है वो एएफसी कप में भी खेल सकते हैं। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी जो हैं, इन्होंने अभी अभी किस चीज़ का उद्घाटन करा है? ये एक एग्जीबिशन ऑफ आर्ट वर्क्स हुई है। ये कहाँ पे हुई है, कौन सी एकेडमी के अंदर हुई है? ये हुई academy of fine arts Kolkata के अंदर। कोलकाता जिसे बोलते हैं city of joy. Chandrashekhar Azad agriculture technological technology university CSA के वैज्ञानिकों ने अभी अभी इनमें से कौन से खाद्यान्न, कौन सी फसल है जिसकी एक नई वैरायटी डेवलप करी है जो कि समर्स में भी उग सकती है? ये किया है इन्होंने मूंगफली के लिए ग्राउंडनट। ग्राउंडनट को हम पीनट भी बोलते हैं, मूंगफली को। तो इसकी एक नई ऐसी वो बनाई है जो समर में भी उग सकती है और ये डिजीज फ्री है, इसमें डिजीज भी नहीं लगेंगे। कौन सी स्पेस एजेंसी है जो एक साउंडिंग रॉकेट चेस जिसने लॉन्च करा है जो इंटरस्टेलर क्लाउड्स को स्टडी करेगा, बादलों को स्टडी करेगा? ये किया है नासा ने।
नेशनल एरोनॉटिकल स्पेस एजेंसी जो अमेरिका की है उसने ये किया है। देशबंधु गुप्ता, इनका निधन हो गया। ये कौन सी कंपनी के फाउंडर थे? दवाइयों की कंपनी है और बहुत बड़ी कंपनी है। ये राजस्थान के थे देशबंधु गुप्ता। कंपनी का नाम है लुपिन, लुपिन फार्मा। और अभी इस कंपनी की जो सीईओ हैं वो हैं विनीता गुप्ता और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं Nilesh Gupta. Larsen and Toubro company के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन बने हैं? लार्सन एंड टूब्रो न्यूज में आई थी क्योंकि सरकार ने इसमें से डिसइन्वेस्ट कर दिया है पैसा। ये मिस्टर ए एम नायक को रिप्लेस करेंगे, इनका नाम है S N Subramaniam. Reserve Bank of India ने इनमें से कौन से नोट हैं जिनकी प्रिंटिंग स्टार्ट कर दी है? ये हैं दो सौ रुपये का नोट। अब आपको दो सौ रुपये का भी नोट मिलेगा और इसमें काफ़ी एडवांस सिक्योरिटी फीचर भी होंगे। इस पर ज़्यादा जब डिटेल आएगी तो मैं बताऊंगा। दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक नई हाउसिंग स्कीम शुरू करी है, इसमें कितने फ्लैट रखे गए हैं टोटल? तो ये उतना वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, लेकिन आ, कर सकते हैं आप याद। बारह हज़ार फ्लैट हैं। ये बेसिकली हमारे अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं जो वेंकैया नायडू, उन्होंने लॉन्च करी है। विकास सदन में इन्होंने ये लॉन्च करी थी। विकास सदन जो डीडीए का हेडक्वार्टर है, तो ये आप याद रख सकते हैं। तो ये थे सबसे अच्छे क्वेश्चन इस हफ्ते के। काफ़ी सारा और भी मैं अतिरिक्त इन्फॉर्मेशन भी आपको दे देता हूँ जिससे थोड़ा रिवीजन भी आपका हो जाता है। तो अगर आप मुझे फेसबुक पे फॉलो कर रहे हैं तो वहाँ भी मैं बहुत सारे क्वेश्चन पूछता रहता हूँ समय समय पे, काफ़ी डिफिकल्ट लेवल के। तो ये था वीडियो, और इसको जितना हो सके फैलाइए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। क्वालिटी current affairs हर हफ्ते मैं आप तक लेकर आता हूँ हिंदी और इंग्लिश में। ये वीडियो इंग्लिश में एक घंटे के बाद मैं अपलोड कर दूंगा। Thank you.